Hello everyone, a very good morning. Welcome to Agriculture Adda247. Agriculture adda247 के इस YouTube channel पर आप सभी लोगों का स्वागत है। So today is the first day of your 20 days hard challenge. आपके 20 days hard challenge का आज ये पहला दिन है और हम लोग पूरा करने वाले हैं 2023 का कंप्लीट करंट अफेयर्स। ठीक है, जितनी भी करंट अफेयर्स है वो हम अब करेंगे और शाम को 6 बजे हम सारे जितने भी आपके एग्रीकल्चर के स्कीम्स हैं उनको कंप्लीट करेंगे। ठीक है, आपने साल भर मेरे साथ करंट अफेयर्स पढ़ा होगा, लेकिन मैंने कई बार आपको कहा है कि देखिए न्यूज जो डेली आता है वो हम कवर करते हैं, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ चीजें जो है इंपॉर्टेंट नहीं होती हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल खरीफ सोइंग एरिया कितना हुआ, रबी सोइंग एरिया कितना हुआ, ये बस एक बार का ही डेटा चाहिए, उससे ज्यादा हमें कुछ नहीं चाहिए, बार बार हमें पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो ये जो सेशन है ये एएफओ के मेंस एग्जाम को ध्यान में रख के बनाया गया है। ठीक है, ताकि हर एक करंट अफेयर जो भी आपका इस साल कंप्लीट हुआ है वो आपका इसमें कवर हो जाए। इसमें मैं मोस्टली जो आ, वैसे तो करंट अफेयर का वॉल्यूम बहुत ज्यादा है, ठीक है, कोशिश करेंगे कि सारे के सारे जो है क्लास में ही कंप्लीट करें, लेकिन अगर क्लास में पूरा का पूरा कंप्लीट नहीं भी होता है तो लास्ट के जो रिसेंट के एक दो महीने हैं, जैसे कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, मेरे ख्याल से ये तीन महीने तो आप लोगों ने करंट अफेयर पढ़ा ही होगा, पुराने करंट अफेयर्स आप भूल गए होंगे, स्पेशली सितंबर तक के करंट अफेयर्स, अगस्त तक के करंट करंट अफेयर्स आप लोग भूल गए होंगे। तो जो रीसेंट करंट अफेयर्स है वो मैं पीडीएफ में ऐड करके दे दूंगा अगर इनकेस हम क्लास में कंप्लीट नहीं कर पाए तो। बट वैसे तो I don't think कि आप लोग नहीं कर पाओगे, आप लोग जरूर कर पाओगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा ईयरली एग्रीकल्चर करंट अफेयर और शाम को स्टार्ट करेंगे schemes. Good morning, good morning Yogesh, Prashant, Deepak, Sundaram, Ankita, Amandeep, Komal, Arju, Devinder, welcome to the session. Very good morning Palak. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Before that as usual don't forget to subscribe to Agriculture Adda247। Session को प्लीज शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। ठीक है, और यहां पर ये जो पीडीएफ है ये भी आपको मिलेगा, कैसे मिलेगा, कब मिलेगा वो भी मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। चलिए, सो पहला यहां पर देखते हैं, जस्ट अ मिनट प्लीज। पहला यहां पर देखते हैं मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बारे में। अच्छा, आपको पता है 2024 के सीजन का जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो अप्रूव हो गया था, वो ऑलरेडी मैं आपको कह चुका हूं। ठीक है, लेकिन यहां पर जनवरी का जो सबसे पहला करंट अफेयर था वो था कि minimum support price for copra 2023 season को अप्रूव किया गया। अब आप बोलोगे सर मैं 23 सीजन का क्यों याद रखूं, क्योंकि बच्चों नाबार्ड में एक बारी हुआ था कि रीसेंट करंट अफेयर ना आके थोड़ा दो महीने पुराने का करंट अफेयर आ गया था, मतलब जो डेटा था वो दो महीने पुराने का आ गया था। तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए मैंने 2023 का बता दिया है, 2024 का भी आपको इसी में ही मिल जाएगा, ठीक है। तो प्लीज दोनों को याद रख लीजिएगा, ठीक है ना। So minimum support price for copra 2023 season approve कर दिया गया था। कितने पे अप्रूव किया गया था ये जरूरी है, जो कि है दस हजार आठ सौ साठ रुपए पर क्विंटल फॉर मिलिंग कोपरा और बॉल कोपरा के लिए 11,750 पर क्विंटल, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे पिक्चर्स छोटे रखे हैं क्योंकि हमें आज का जो सेशन है ये मोस्टली हमारे कंटेंट के लिए हमारे लिए हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। सेकंड चलते हैं inactivated low pathogenic avian influenza, ठीक है ना। So inactivated low pathogenic avian influenza H nine N two vaccine for chickens developed by ICAR Nishat Bhopal. अब आपके दिमाग में एक चीज चल रहा होगा कि सर यहां पर हम क्या एग्जैक्टली याद रखें। देखो एमएसपी के केस में आपको एमएसपी याद रखना पड़ेगा। पूरा एमएसपी का लिस्ट भी मैंने इसमें दे रखा है, जो इसका पीडीएफ मिलेगा, इसमें थोड़ी सी एक्स्ट्रा चीजें भी होंगी जो आपके कंप्लीट करंट अफेयर्स को कवर करेंगी, ठीक है। Inactivated low pathogenic avian influenza H nine N two vaccine for chickens developed by ICAR Nishat Bhopal, जो कि एक पहला इंडिजिनस वैक्सीन है H nine N two virus का। तो ये रहा इसका पिक्चर जो कि एच नाइन एन टू का वायरस है। नेक्स्ट यहां पर चलते हैं इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स 2023। जैसे कि आपको पता है 2023 जो है वो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स है और ये जो है बड़े जोरदार तरीके से स्टार्ट हो गया था। क्यों? क्योंकि इसका जो मेन you know सूत्रधर था वो यहां पर कौन था? Thank you. तो कौन था यहां पे? इंडिया था। इंडिया ने ही प्रस्ताव रखा था कि एक इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स होना चाहिए। ऐसा क्यों होना चाहिए भाई? इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स इसलिए होना चाहिए क्योंकि जो मिलेट्स है ना, इनके न्यूट्रिशनल प्रॉपर्टीज काफी अच्छे हैं। उस चीज को ध्यान में रखते हुए इनके लिए एक इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स होना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं यहां पर inter PM Modi discussed his goal of making IYM international year of millets 2023 a people's movement, ठीक है ना, मतलब जिसको हम हिंदी में कहते हैं जन आंदोलन। क्या कहते हैं भाई? जन आंदोलन कहते हैं। And establishing India as a global hub for millets, मतलब बेसिकली इंडिया को ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया मिलेट्स के कल्टीवेशन और उसके प्रोडक्शन में। ओके, नेक्स्ट यहां पर चलते हैं दूसरा। Okay, Kenya hosted the sixth edition of Africa Agri Expo in February 2023। आपने ध्यान दिया होगा हम कुछ ही स्लाइड्स में फरवरी में पहुंच गए। तो ये इंपॉर्टेंस होता है समझने में कि कौन सा करंट अफेयर कौन से एग्जाम के लिए हेल्पफुल होगा। वैसे तो हमने जनवरी में ऑलमोस्ट 20 से 25 क्लासेस की होंगी, ठीक है ना, सैटरडे को छोड़ दीजिए, संडे को छोड़ दीजिए, 20 से 25 क्लासेस हमने की होंगी, लेकिन उसमें हर एक करंट अफेयर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं होगा। कुछ चीजें न्यूज होती हैं जो ज्यादातर नाबार्ड में आते हैं, not in IBPS AFO, ठीक है। चलिए, ये क्लास डेढ़ घंटा चलेगा। करंट अफेयर्स बहुत ज्यादा नहीं है, एग्रोनॉमी होता तो मैं अभी चार पांच घंटा पढ़ाता, ठीक है ना। करंट अफेयर्स है मेरे ख्याल आप दो घंटे, एक डेढ़ से दो घंटे में आराम से कंप्लीट कर लोगे, डेढ़ घंटा बहुत होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। फिर शाम को स्कीम्स, स्कीम्स के लिए थोड़ा टाइम लगेगा, स्कीम्स मेरे ख्याल से दो, दो ढाई घंटा निकल जाएगा या मे बी तीन घंटा, आप पे डिपेंड करता है। Kenya hosted the sixth edition of Africa Agri Expo in February 2023। तो अगर एग्जाम में आए which of the following was hosted by Kenya, अब मैं क्वेश्चन भी बता देता हूं कैसा आएगा। Which of the following was hosted by Kenya in February 2023। तो केनिया ने अफ्रीका एग्री एक्सपो को होस्ट किया था। अब ये पिक्चर यहां पे देने का रीजन क्या है, क्योंकि इस पे डेट भी लिखा है, आठ से लेके नौ फरवरी 2023, एट टू नाइन फरवरी 2023, ओके, जो कि यहां पर नाइरोबी केनिया में होस्ट किया गया था। क्लियर गाइस? ओके, उसके बाद international expo on agriculture and dairy technology organised in Ludhiana, ठीक है। सो यहां पर अगर बात करेंगे तो लुधियाना में एक इंटरनेशनल एक्सपो ऑर्गेनाइज किया गया on agriculture and dairy technology. इसका डेट यहां पर क्या था? डेट था बीस, इक्कीस, बाईस जनवरी, ओके। यहां पर फार्म मशीनरीज के बारे में बातें की गई थी। तो ये जो इंटरनेशनल एक्सपो या एग्जीबिशन था ये फार्म मशीनरीज को लेके था, याद रखिएगा, ठीक है। कभी भी अगर देखो, हमने बहुत सारे कॉन्क्लेव्स पढ़े होंगे, लेकिन मैंने सारे कॉन्क्लेव्स नहीं डाले हैं। क्यों नहीं डाले हैं? क्योंकि भाई जो इंपॉर्टेंट कॉन्क्लेव्स हैं वही हमारे लिए जरूरी हैं, ठीक है ना। जो नेशनल लेवल पे या इंटरनेशनल लेवल पे हो रहे हैं वो हमारे IBPS AFO के लिए जरूरी है। लेकिन जब मैं रेगुलर करंट अफेयर में आपको कोई स्टेट का कॉन्क्लेव बताता हूं तो मैं ये भी ध्यान में रखता हूं कि आपके स्टेट के भी एग्रीकल्चर एग्जाम होंगे जहां पर वो काम आएंगे। तो इसलिए जो स्टेट में स्टेट लेवल पे होते हैं उनको आप स्किप कर सकते हो, क्योंकि वो आपके इन एग्जाम्स में जनरली नहीं आते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। मैराथन का पीडीएफ ये देखिए, टेलीग्राम का लिंक पिन है, ठीक है, क्लास के बाद ज्वाइन कर लीजिएगा, वहीं आपको मैराथन का पीडीएफ मिलेगा, लेकिन शाम को मिलेगा, ठीक है ना। इसमें कुछ चीजें ऐड होके आपको मिलेंगी। चलिए, electronic national agriculture market e NAM won the platinum award in digital India 2022। तो डिजिटल इंडिया अवार्ड 2022 दिया गया और ई नाम को यहां पर प्लैटिनम अवार्ड मिला, मतलब फर्स्ट प्लेस मिला। मतलब कि भाई डिजिटल इंडिया के लिए ई नाम एक बहुत ही बड़ा यहां पर एक ब्रह्मास्त्र कह सकते हो फार्मर्स के लिए, जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक मार्केट प्रोवाइड करता है जहां पर फार्मर्स परचेजिंग और सेलिंग कर पाते हैं। eNAM has won the Platinum Award in the Digital Empowerment of Citizens category in Digital India Awards 2022 held in New Delhi on 7th of January 2022. तो ये इसका सर्टिफिकेट है जो उसको मिला था। Next, USDA approves the use of world's first vaccine for honeybees, ठीक है। सो दुनिया में हनीबीज के लिए पहला वैक्सीन लाया गया था और USDA United States Department of Agriculture ने इसे अप्रूव कर दिया।
The vaccine is designed to protect bee colonies from American foul brood disease, ठीक है। सो ये कौन से डिजीज के अगेंस्ट वैक्सीन था? यहाँ पर अमेरिकन फाउल ब्रूड डिजीज। उसके बाद a bacterial infection that attacks bee larvae, जो बी का लार्वा है उसको अटैक करता है और फिर जो कॉलोनी है उसे वीक कर देता है। Okay, it works by introducing an inactive version of the bacteria. इसी बैक्टीरिया का एक इनएक्टिव वर्जन जो है, जैसे कि आपने कोविड में भी देखा होगा, वीकर वर्जन को इंट्रोड्यूस किया जाता है। In the royal jelly fed to the queen, queen को जो रॉयल जेली फेड किया जाता है उसी में ये वैक्सीन डाल दिया जाता है, resulting in immunity from the queen's larvae. तो जो क्वीन, क्वीन का लार्वा होता है उसको जो, वो जो है इम्यून होता है क्योंकि रॉयल जेली पे क्वीन फीड करती है, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर देखते हैं national genome editing and training centre. भैया ये एक सेंटर इनाग्रेट किया गया था, जितने भी रिसर्च इंस्टीट्यूट या सेंटर्स इनाग्रेट किए गए हैं 2023 में, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। Very good morning, good morning Pyar Singh, good morning Shikha. National genome editing and training centre inaugurated at the national agri food biotechnology institute, ठीक है, जिसका शॉर्ट फॉर्म है नाबी, under the Department of Biotechnology, Ministry of Science and Technology in Mohali, Punjab. तो हमें इसमें क्या याद रखना चाहिए एक बार समझिएगा। सबसे पहला, कौन सा सेंटर को इनाग्रेट किया गया या इंस्टीट्यूट का नाम क्या है? इंस्टीट्यूट का नाम है national genome editing and training centre. Second important चीज है कि कहां पर किया गया, जो कि है मोहाली पंजाब में। तीसरा भाई आ, किसके अंडर आता है, जैसे यहां पर ये department of biotechnology, ministry of science and technology के अंडर आता है। तो ये दो, दो तीन चीजें जो हैं जनरली इंपॉर्टेंट होती हैं। Next, India is known as the spice bowl of the world, right? क्यों? क्योंकि भैया हम लोग बहुत मसाले खाते हैं, हमारे खाने में मसाला नहीं होता है तो हम लोगों को मजा नहीं आता है, बड़ी सीधी सी बात है, right? So India is known as the spice bowl of the world और इसी के लिए the fourteenth edition of the world spice congress, ठीक है, जैसे अलग अलग यहाँ पर सेमिनार्स या आ, क्या कहते हैं <clears throat> मीटिंग्स वगैरह होते हैं, बिल्कुल उसी तरह कांग्रेस वगैरह हेल्ड किए जाते हैं। तो फोर्टीन्थ वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस मुंबई में ऑर्गेनाइज किया गया फ्रॉम 16 टू 18 फरवरी 2023। 16 से 18 फरवरी 2023 को यहां पर क्या किया गया कि इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। इसका थीम क्या था? कोई भी नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट या फिर कोई भी नेशनल या इंटरनेशनल डे का थीम जरूर याद रखिएगा जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। The theme of the World Science, uh, sorry, Spice Congress 2023 was Vision 2020 Spices. इसका क्या था? Vision 2030 Spices. तो स्पाइसेस का फुल फॉर्म यहां पर इन्होंने दे रखा था। S for sustainability, P for productivity, I for innovation, C for collaboration, E for excellence and S for safety. ये स्पाइस का फुल फॉर्म जो है यहां पर दिया गया था, ठीक है, स्पाइसेस। ओके, नेक्स्ट उसके बाद देखते हैं new integrated food security scheme जो कि है पीएमजीकेएवाई, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। इसमें क्या हुआ कि थोड़े से चेंजेस किए गए थे कि किस तरीके से यहां पर जो फूड है, फूड ग्रेन से उसे यहां पर डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, ठीक है, क्लियर।
नेक्स्ट, आ, जब बिहार का सिलेबस आ जाएगा ना तब आपको समझ में आएगा। वैसे तो AFO का बैच सुटेबल होगा, जब आप कोई स्टेट एग्जाम की तैयारी करते हो तो उस स्टेट के बारे में थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ लीजिएगा, ठीक है। New integrated food security scheme Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana was approved for providing free food grains to the Antyodaya Anna Yojana and primary household beneficiaries. तो जो अंत्योदय अन्न योजना के तहत लोग आते हैं या फिर जो प्राइमरी हाउस होल्ड, अ, बेनिफिशियरीज के अंडर लोग आते हैं, उनके लिए यहां पर इसे पीएमजीकेवाई को कंसिडर किया गया था। फर्स्ट जनवरी 2023 को इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। Next, the United States Grains Council USGC, a private non-profit export market development organization supported by the United States Department of Agriculture, had opened its newest office in New Delhi. तो United States Grain Council ने अपना एक ऑफिस जो है वो न्यू दिल्ली में ओपन किया, किसके सपोर्ट के साथ? यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के सपोर्ट के साथ। Next, The first expo on organic Northeast was conducted from February 3rd to 5th 2023. देखो फरवरी थर्ड से लेके फिफ्थ के बीच में एक ऑर्गेनिक नॉर्थ ईस्ट एक्सपो यहां पर कंडक्ट किया गया। अब ये था क्या, यहां पर बेसिकली जितने भी ऑर्गेनिक फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स थे दुनिया के, उसको यहां पर डिस्प्ले किया गया था। एंड ये जो, अ, एक्सपो था it was hosted by department of agriculture in Assam and organised by the Sikkim state cooperative supply and marketing federation limited. अब यहां पर सिमफेड का फुल फॉर्म याद रखिएगा, ये जरूरी हो सकता है, ठीक है। प्लीज क्लास में फोकस कीजिएगा इस, बाकी बातें क्लास के बाद कर लेंगे। Next, the Cotton Association of India reduced its cotton crop output estimate for the 2022-23। अच्छा, यहां ध्यान रखना कितना रिड्यूस किया ये जरूरी नहीं है, क्यों रिड्यूस किया ये जरूरी होगा, ठीक है। सो अगर रिड्यूसिंग की अगर बात करेंगे, the Cotton Association of India reduced, reduced its cotton crop estimate for 2022-23, 22-23 के लिए उन्होंने अपना जो कॉटन के प्रोडक्शन का आकलन है उसे कम कर दिया था। इसका रीजन क्या था, क्योंकि जो मेजर कॉटन प्रोड्यूसिंग स्टेट थे जैसे कि महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश एंड कर्नाटका, वहां पर प्रोडक्शन काफी कम था, इसीलिए जो है इसे कम कर दिया गया था। The output was expected to remain flat in Gujarat. ये जो आउटपुट है इसको फ्लैट रखने के मतलब गुजरात में ये इसमें किसी भी तरह का चेंजेस जनरली नहीं हुआ था, ठीक है। गुड मॉर्निंग सुधांशु सर, और सुधांशु सर हमारे बीच हैं बच्चों, ठीक है, सर से हालचाल पूछ लो। Next, WDRA warehousing development regulatory authority, मैं आपको इकोनॉमिक्स में बताता हूं about NWR negotiable warehouse receipt, जहां पर आप वेयरहाउस में अगर अपना प्रोड्यूस डिपॉजिट करोगे तो आपको एक रिसिप्ट मिलेगा और उस रिसिप्ट में, रिसिप्ट के तहत आपको 75% तक का लोन जो है वो मिल सकता है। तो यहां पर WDRA ने एक MOU या फिर मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ। किसके साथ? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ। और ये मेनली था प्रोड्यूस मार्केटिंग लोन के लिए, मतलब प्रोड्यूस को डिपॉजिट करो, NWR या नेगोशिएबल वेयरहाउस रिसिप्ट लो और उसको लेके फिर जो है आप यहां पर लोन ले सकते हो। To exclusively fund against in E N W Rs, जहां पर, अ, कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स थे जैसे कि collateral free and attractive interest rate, मतलब किसी भी तरह का कोलैटरल सिक्योरिटी की जरूरत नहीं पड़ेगी, मतलब आपको लोन लेने के लिए कोई चीज गिरवी रखने की या फिर को, कोई चीज देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, और साथ ही साथ इंटरेस्ट रेट भी अच्छे होंगे। मैंने रिसेंटली फाइनेंस पढ़ाते वक्त आपको लोन्स के टाइप्स पढ़ाए हैं आपके पेड बैचेस में, तो प्लीज फाइनेंस और मार्केटिंग इन दोनों को इकोनॉमिक्स में पढ़िएगा, क्योंकि जो क्वेश्चंस आते भी हैं ना आपके जनरल एग्रीकल्चर के, वो ज्यादातर या तो फाइनेंस के होते हैं या तो मार्केट के होते हैं। जनरल इकोनॉमिक्स या प्रोडक्शन इकोनॉमिक्स या प्रिंसिपल से कंपैरेटिवली क्वेश्चन या एबीएम से काफी कम आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, हाँ उसके बदले लोन मिल सकता है, कोई भी चीज आप रख के लोन ले सकते हो, लेकिन ये मॉर्टगेज नहीं होगा, मॉर्टगेज अलग है, हाइपोथिकेशन अलग है और कोलैटरल लोन अलग है और चैटल सिक्योरिटी अलग है, मतलब सब कुछ अलग अलग है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, ठीक है, तो प्लीज उसको जो है क्लियरली पढ़िएगा। ओके सर, अप्रैल 2023 की करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स निखिल, जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है वो इसी में कवर हो रहे हैं, बाकी आप लोग जो है एग्रीपल्स का बुक ऑर्डर कर सकते हो अगर आप ऑर्डर करना चाहते हो। कैसे ऑर्डर करोगे मैं एंड में बता दूंगा। फिलहाल के लिए कृपया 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 हाथ जोड़ता हूं, क्लास में फोकस कीजिए, दुनिया भर की चीजें दिमाग में मत लाइए, ठीक है, वरना आप बैठे रहोगे, मैं ऐसे ही बोलते रहूंगा और टाइम जाया जाएगा, ठीक है। Conference on digital financing against e negotiable warehouse receipt and way forward organised by NABARD. तो नाबार्ड ने यहां पर क्या किया है, कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज किया जिसका नाम है digital financing against e negotiable warehouse receipt and way forward. अब ये मैंने यहां पर क्यों इंक्लूड किया है, क्योंकि मोस्टली कॉन्फ्रेंसेस वगैरह का नाम आपको नहीं पूछेगा, लेकिन ये ना एनडब्ल्यूआर या नेगोशिएबल वेयरहाउस से रिलेटेड है और ऊपर से नाबार्ड ने ऑर्गेनाइज किया था, इसलिए जो है इसको आप ध्यान में रख सकते हो। नेक्स्ट, उसके बाद अगर देखें, Neeru Yadav, fondly known as the hockey वाली sarpanch, has taken a new initiative to strengthen the farmers farmers of Lambi Ahir village, ठीक है। तो यहां पर आ, लंबी अहीर विलेज के जो सरपंच है, ठीक है, नीरू यादव, जिनको हॉकी वाली सरपंच भी कहा जाता है, तो इन्होंने ना नाबार्ड के साथ एक पैक्ट साइन किया है to start the farmers producer organisation. FPO start करने के लिए यहां पर एक पैक्ट साइन किया है with the assistance of SIIRD, जो कि है society of Indian Institute of Rural Development, ठीक है। और सेशन को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सच्ची सहेली महिला एग्रो प्रोड्यूसर कंपनी, ये उस एफपीओ का नाम है, सच्ची सहेली महिला agro producer company limited is the fifteenth such FPO launched by NABARD in Rajasthan, ठीक है। मतलब नाबार्ड ने ऑलरेडी बहुत सारे एफपीओ लॉन्च कर रखे हैं, ये पंद्रहवां ही था, ठीक है। In Rajasthan where Yadav has taken the responsibility as board of directors of this company. इस कंपनी में या नीरू यादव जो है वो एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं।
ओके, नेक्स्ट एक डायरेक्टर है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में। उसके बाद India cold chain conclave organised, ठीक है, इसका डेट था 19 जनवरी 2023, जगह था न्यू दिल्ली, ऑर्गेनाइज किया था ministry of agriculture and farmers welfare ने along with the PhD chamber of commerce and industry जो कि है पीएचडीसीसीईआई, ठीक है। और साथ ही साथ इनके साथ और कौन मिले हुए थे, national centre for cold chain development, okay. तो इस तरह के जो नेशनल और इंटरनेशनल कॉन्क्लेव तीन चार हैं, इनको प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। Good morning Mithun. Shri Parshottam Rupala launch the Marathi version of the Sagar Parikrama song. आपको पता है कि भाई सागर परिक्रमा जो है अलग-अलग फेजेस यहाँ पर हुए हैं, ठीक है। तो सागर परिक्रमा का जो मराठी वर्जन है सॉन्ग का, उसको रिलीज किया गया और इसके फेज थ्री को, फेज थ्री को 2023 में पहला फेज जो कि फेज थ्री है वो महाराष्ट्र से स्टार्ट किया गया था। Clear guys. Next, India is emerged as the world's, ये सबसे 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 इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी तक इस करंट अफेयर आने के बाद एएफओ का एग्जाम नहीं हुआ है एंड मुझे लगता है यार कम से कम एक क्वेश्चन तो इससे आना ही चाहिए। India is emerged as the world's largest producer and consumer of sugar as well as the world's second largest exporter of sugar after Brazil. भाई इंडिया ना यहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर बन गया है, ठीक है, और यहां पर साथ ही साथ कंज्यूमर बन गया है किस चीज का, शुगर का, और साथ ही साथ एक्सपोर्टर के टर्म्स में यहां पर सेकंड एक्सपोर्टर जो है आफ्टर ब्राजील शुगर सीजन में बना है। कौन सा, अगेन अगेन यहां पर सीजन का ध्यान रखना, सीजन मैंने मेंशन किया है, सीजन चेंज हो जाएगा तो क्वेश्चन और आंसर भी चेंज हो जाएंगे बहुत सारे क्वेश्चन के। 21-22 का है ये, ठीक है। Next, Millets and Organics 2023 International Trade Fair was conducted in Bengaluru. आपको बस जगह का नाम याद रखना है, बस बात खत्म। अगर एग्जाम आता, क्योंकि मिलेट से रिलेटेड है, इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट से, इसलिए मैं मिलेट्स का कोई चीज छोड़ना नहीं चाहता हूं, ठीक है। तो मिलेट एंड ऑर्गेनिक 2023 का इंटरनेशनल ट्रेड फेयर कहां कंडक्ट किया गया था, अगर एग्जाम में आए तो आंसर होगा बेंगलुरु, ठीक है। मैं क्वेश्चन भी बताते जा रहा हूं साथ साथ कैसा आएगा। कृषि महोत्सव प्रदर्शनी एवं प्रशिक्षण ऑर्गेनाइज्ड इन कोटा राजस्थान, फिर से वही वाली चीज है, कहां पर ऑर्गेनाइज की गई है, कोटा राजस्थान में ऑर्गेनाइज की गई है। डेट जरूरी नहीं है, डेट नहीं पूछने, मतलब अभी तक तो यार डेट कभी नहीं पूछा है, ठीक है ना। जो जरूरी है कि कहां ऑर्गेनाइज किया गया, ऑर्गेनाइज किया गया कोटा राजस्थान में, ठीक है। उसके बाद यहां पर देखते हैं in India elected as vice chair at the twelfth session of FAO's intergovernmental technical working group, ठीक है। सो एफएओ का एक आईटीडब्ल्यूजी है, that is intergovernmental technical working group, जो कि एनिमल जेनेटिक रिसोर्सेस के ऊपर हुआ था। कहां हुआ था, अगेन इंपॉर्टेंट है, रोम में हुआ था। वहां पर इंडिया को वाइस चेयर, मतलब जो वो, वो ये जो आ, क्या बोलते हैं, जो कमिटी ऑर्गेनाइज की गई थी उसके जो वाइस चेयरमैनशिप है वो इंडिया के पास था, ठीक है। नेक्स्ट, FSSAI incorporated millets as nutritional option in food menus of schools, hospitals, government canteens, etc. due to its numerous health benefit. तो अगर एग्जाम में आएगा which of the following institute incorporated the millets as an option in school, uh, hospitals या government canteens, तो आंसर होगा FSSAI, जिसका फुल फॉर्म है Food Safety and Standards Authority of India. उसके बाद इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन अबाउट आरसीएफ, ठीक है ना, आरसीएफ के बारे में, ठीक है, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। ओके, अच्छा आरसीएफ का फुल फॉर्म क्या है भाई? आरसीएफ का फुल फॉर्म क्या है? Good morning Ekansh, what is the full form of RCF बताओ भाई, आरसीएफ का फुल फॉर्म क्या है? थोड़ा तो हिंट मैंने दे ही दिया, आप तो बता ही सकते हो, ठीक है। अब इन्होंने यहां पर क्या किया था, bio fertilizer with innovative environment friendly water soluble packaging, जिसका नाम है जियोला, ठीक है। उसके बाद organic growth stimulant OGS, pH balancer suspension fertilizer Vipula, जिसका एनपीके ग्रेड टेन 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 है, और शीतला जिसका जो कि एक फॉस्फेट रिच ऑर्गेनिक मैन्योर है, ठीक है, प्रॉम शीतला। अब इसको जो है इंट्रोड्यूस किया था किसने, आरसीएफ ने, ठीक है। क्लियर गाइस? ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Important information, multi micronutrient mixture fertilizer Subhadra, Subhada, ठीक है, नॉट सुभद्रा, ठीक है। RCF retail shops have been converted into model fertilizer retail shop. जो आरसीएफ के रिटेल शॉप्स हैं उनको मॉडर्न फर्टिलाइजर रिटेल शॉप्स में कन्वर्ट कर दिया गया अंडर the पीएमकेएसके, प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र, जो कि मैं अभी आगे बताऊंगा। ये लॉन्च किया गया था राजस्थान में सीकर में, ठीक है, राजस्थान में सीकर नाम का एक जगह है, वहां पर इसे लॉन्च किया गया था। Which act as one stop shop. क्या, क्या मतलब क्या काम था इनका कि जो भी आपको फर्टिलाइजर के बारे में नीड होगा, सिर्फ खरीदने के लिए ही नहीं बल्कि यहां पर आ, अगर आपको किसी भी तरह का एडवाइस भी चाहिए होगा ना, तो वो आपको यहां पर अवेलेबल होगा, ठीक है। नेक्स्ट में चलते हैं, MOU signed between Department of Agriculture and Farmers Welfare and the Development Innovation Lab. तो basically Department of Agriculture and Farmers Welfare और दिल, ठीक है ना, ये वाला दिल नहीं भाई, <laughs> Development Innovation Lab, okay, at the University of Chicago. तो इसका नाम दिल नहीं है, इसका नाम है डिल, ठीक है ना, ओके, जो कि है डेवलपमेंट ऑफ इनोवेशन लैब, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में, शिकागो में है, वहां पर एक एमओयू साइन किया गया था, ऑब्वियसली एग्रीकल्चर को बूस्ट करने के लिए, ठीक है। दूसरा एमओयू, एक, एक लिस्ट बना लीजिएगा कि कितने एमओयू साइन हुए हैं, ठीक है, और मैंने सारे इंपॉर्टेंट एमओयूज जो है वो यहां पर डाल दिए हैं। Very good morning Nikhil, absolutely correct, Ankita, Pooja, Boni, Archana. So MOU signed between the Ministry of Agriculture and Farmers Welfare and Digital Green, ठीक है ना, और कौन है, डिजिटल ग्रीन के साथ यहां पर एमओयू साइन किया गया। उसके बाद ये एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है देखो जो कि आया था, making India a global power house on farm machinery, ठीक है ना। So making India a global power house in the farm machinery industry, ये एक रिपोर्ट रिलीज किया था किसने? आ, ये रिपोर्ट जो है रिलीज किया था अब union minister of state agriculture and farmers welfare Shobha, miss Shobha Karandlaje, ठीक है। एंड इसको प्रिपेयर किया था एनसीएईआर, मतलब national council of applied economic research, और इसको स्पॉन्सर किया था महिंद्रा एंड महिंद्रा ने। मतलब स्पॉन्सर करने का मतलब क्या है पता है? मतलब इस स्टडी को करने के लिए महिंद्रा एंड महिंद्रा ने जो है यहाँ पर हेल्प किया था, इसीलिए उसे लिख रहे हैं कि हम इसमें स्पॉन्सर किया था, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। APEDA organised virtual buyer seller meet. भाई बहुत सारे बीएसएम, बीएसएम मतलब बायर सेलर मीट अपेडा ने ऑर्गेनाइज किया था, आपको याद होगा, वाइन का, मैंगो का, ठीक है ना। तो यहां पर जो इंपॉर्टेंट हो सकता है वो मिलेट से मिलेट्स से रिलेटेड हो सकता है कि अपेडा ने एक virtual buyer seller meet organise किया, कहां पर? यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में मिलेट्स के लिए, ठीक है। और यहां पर उन्होंने एक ई कैटलॉग लॉन्च किया, किसके लिए? यूएई के लोगों के लिए, कि मिलेट्स के फायदे कितने हैं। Okay, next, world wetland day celebrated. ये जितने भी डेज हैं प्लीज याद रखिएगा और उनका 2023 का थीम भी याद होना चाहिए। सो वर्ल्ड वेटलैंड डे को सेलिब्रेट किया गया, इसको एनुअली मतलब साल में 2 फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन जो है क्या हुआ था, ईरानियन सिटी ऑफ रामसर, हम हमेशा रामसर साइट्स कहते हैं ना, तो जो ईरान, ईरान का एक सिटी है ओके रामसर, जिसको अडॉप्ट किया गया था एज अ वेटलैंड और उसे जो है डेवलप किया गया था दो, दो फरवरी 1971 में, और तभी से जो है वर्ल्ड वेटलैंड डे सेलिब्रेट किया जाता है। 2023 का थीम है वेटलैंड रिस्टोरेशन। क्या था? Wetland restoration, okay. And uh, उस टाइम पे जितने भी साइट्स थे, आपको पता होगा जो इंडिपेंडेंस डे था तो सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे पे सेवेंटी फिफ्थ, सेवेंटी फाइव साइट्स पे सेलिब्रेट किया गया था, आप लोगों को बताया था मैंने। सो, 2023 का जो थीम था वो था wetland restoration. According to production data of Food and Agriculture Organization Corporate Statistical Database base, जो कि एफएओ स्टैट है, इंडिया का रैंक मिल्क प्रोडक्शन में फर्स्ट है, ये आप सबको पता है। जो आपको यहां याद रखना है कि कितना परसेंटेज करता है, यहां पर 21-22 में 24% था। जो रिसेंट डेटा है, ठीक है, वो मैंने आपको अभी थोड़े दिन पहले, कल परसों कौन से क्लास में बताया था मैंने मिल्क के बारे में, कल करंट अफेयर्स में बताया था शायद, ठीक है ना, कि मिल्क का जो है यहाँ पर डेटा रैंक जो है अभी भी यहाँ पर फर्स्ट रैंक पे है, ठीक है। कल मैं बता, हाँ कल ही मैं बता रहा था आपका एनिमल हस्बेंड्री की रिपोर्ट में बता रहा था, जिन्होंने भी एनिमल हस्बेंड्री का रिपोर्ट नहीं देखा है प्लीज जाके एक बारी एनिमल हस्बेंड्री का रिपोर्ट देख लीजिए, ठीक है। The second Indian rice congress 2023 was inaugurated in Cuttack Odisha. Cuttack Odisha में नेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है और वहां पर सेकेंड इंडियन राइस कांग्रेस 2023 को इनाग्रेट किया गया। किन्होंने इनाग्रेट किया? प्रेसिडेंट श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Next current affair, IIM Rohtak to assess paddy residue management initiatives Punjab, Haryana and Uttar Pradesh. भाई पंजाब, हरियाणा और यूपी में आईआईएम रोहतक क्या करने वाला है, पैडी रेसिड्यू मैनेजमेंट को, मैनेजमेंट के इनिशिएटिव्स को दे ले, इनिशिएटिव्स लेने वाला है। इसका मतलब कि पैडी के जो रेसिड्यूज है उसको किस तरीके से मैनेज किया जाए, जो पराली कहते हैं ना, ठीक है, तो वो कैसे की जाए यहाँ पर ताकि पोल्यूशन ना हो, अ, कैसे उसको डिकम्पोज किया जाए, ये सारी चीजें। Okay, next, The first agriculture deputies meeting under the Agriculture Working Group AWG G20 spanning across 3 days concluded in 15 February. मैं G20 का सेशन ऑलरेडी कर चुका हूं, उसका प्लेलिस्ट पूरा मैं ऊपर अभी लगा दूंगा। आप आज आपको सारे स्पेशल करंट अफेयर्स का भी प्लेलिस्ट मतलब वीडियोस दिख जाएगा, और जो पीडीएफ में दूंगा उसमें मैं G20 के पीडीएफ जो है वो भी अटैच कर दूंगा। मतलब जो पीडीएफ मैं आपको दूंगा that will be complete, पूरे साल का करंट अफेयर होगा उसमें, G20 जो भी स्पेशल सेशंस मैंने किए होंगे बीच में उनके पीडीएफ्स भी उनमें ऐड करके आपको दूंगा ताकि एक जगह पे आपको सब मिल जाएगा, ठीक है। तो first agriculture deputies meeting under the agriculture working group G20 spanning across 3 days concluded on 15 February 2023। ICAR felicitated the stakeholders for registration of livestock breeds, ठीक है। तो आईसीएआर ने यहां पर क्या किया कि लाइवस्टॉक ब्रीड्स को रजिस्टर करने के लिए यहां पर एक फेलिसिटेशन ऑर्गेनाइज, जो, जो जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया उनको फेलिसिटेट किया। In order to claim sovereignty over these indigenous breed, indigenous breeds को यहाँ पर डिस्प्ले करने के लिए उन, और, अ, क्यों मतलब उसको और ज्यादा प्रमोट करने के लिए कि ज्यादा से ज्यादा हम देखो इंडिजिनस ब्रीड का फायदा क्या होता है, हमेशा हम लोग एनिमल हस्बेंड्री, एनिमल हस्बेंड्री और प्लांट ब्रीडिंग में पढ़ते हैं डिजीज रेजिस्टेंस, राइट। तो हमारे इंडिजिनस ब्रीड्स का जो डिजीज रेजिस्टेंस है या फिर आप यूं कह सकते हो कि जो एडेप्टेबिलिटी है वो सबसे ज्यादा है, ठीक है। So, uh, indigenous breed DARE has started notifying all registered breeds in the gazette from the year 2019। 2019 से लेके अभी तक डेयर क्या कर रहा है कि जितने भी रजिस्टर्ड इंडिजिनस ब्रीड्स हैं उनको नोटिफाई कर रहा है। Next, national conference on agriculture for Zayed campaign 2023 organise, ठीक है। सो यहां पर जायद कैंपेन 2023 के लिए एक नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन एग्रीकल्चर को ऑर्गेनाइज किया गया था, कहां पर? न्यू दिल्ली में। तो इसका मेन मोटिव क्या था कि जायद के क्रॉप्स को ज्यादा से ज्यादा प्रमोट करना और उसके बारे में यहां पर क्या लेके आना, अवेयरनेस लेके आना, ठीक है। National horticulture fair inaugurated at IIHR Bangalore. भाई आईआईएचआर बैंगलोर में नेशनल हॉर्टिकल्चर फेयर इनाग्रेट किया गया था, बस आप जगह का नाम याद रखिएगा, that's it, हमें और कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। उसके बाद international conference on trade and marketing of coconut products, ठीक है। क्या था, क्या था भाई? International conference on trade and marketing of coconut products. इसको ऑर्गेनाइज किया था कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड ने। कहां ऑर्गेनाइज किया था? हैदराबाद में, बस। ओके, नेक्स्ट, उसके बाद as per the 2020 statistics of ICC, 2020 का जो स्टैटिस्टिक्स है आईसीसी का, India is the largest coconut producing country in the world. दुनिया में इंडिया सबसे बड़ा कोकोनट प्रोड्यूसिंग कंट्री है जिसका ग्लोबल, ग्लोबल शेयर 30.93% है, followed by Indonesia and Philippines. मतलब सेकंड में इंडोनेशिया, थर्ड में फिलीपींस है। लेकिन प्रोडक्टिविटी के केस में इंडिया का रैंक सेकंड है और वहीं पे जो फर्स्ट है वो है वियतनाम, ठीक है ना। इंडिया का रैंक कितना है प्रोडक्टिविटी में? सेकंड है, और फर्स्ट रैंक किसका है? वियतनाम का है, याद रखिएगा। Spices Board establishes 8 crop specific spice park across the country and this is also going to be very very important, ठीक है ना। ये क्वेश्चन को आप हॉर्टिकल्चर कह लो, ये क्वेश्चन को आप करंट अफेयर कह लो, जो मर्जी कह लो, लेकिन ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। स्पाइस बोर्ड ने 8 क्रॉप स्पेसिफिक स्पाइस पार्क को यहां पर इंट्रोड्यूस किया। Name of the spice park की अगर बात करेंगे तो यहां पर देखो, एक तो छिंदवाड़ा में है जो कि मध्य प्रदेश में है, और यहां पर कौन से स्पाइस के लिए लॉन्च किया गया है ये याद रखना है। तो Chhindwara Madhya Pradesh garlic and chilli, Guna Madhya Pradesh coriander, Guntur Andhra Pradesh chillies, Jodhpur Rajasthan cumin मतलब जीरा के लिए, ओके, आ, रामगंज मंडी राजस्थान कोरिएंडर धनिया के लिए, पुटाडी केरला कार्डामम एंड पेपर के लिए, रायबरेली उत्तर प्रदेश मिंट के लिए, Sivaganga Tamil Nadu chillies and turmeric के लिए, ठीक है। हाँ, इसका पीडीएफ भी मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट, जैसे कि मैंने कहा था पीडीएफ आपको टी प्लस वन मतलब अगले दिन मिलेगा, ठीक है ना, okay. Next, name of the spices park, Chhindwara garlic drying, dehydration and chilli extraction, ठीक है, मतलब क्या-क्या चीजें की जाएंगी। गुना में cleaning, grading, colour sorting, grinding की जाएंगी कोरिएंडर की। गुंटूर में cleaning, sorting, grinding, packaging chillies की। जोधपुर की cleaning, grading, colour sorting, grinding, packaging seed spices specially cumin का। रामगंज मंडी यहाँ पर कोरिएंडर का अगेन, पुटाडी अगेन यहाँ पर कार्डामम पेपर का। रायबरेली में मिंट से जो भी ऑयल एक्सट्रैक्शन है वो किया जाएगा, और शिवगंगा में अगेन टर्मरिक और चिलीज का क्लीनिंग प्रोसेसिंग वगैरह किया जाएगा। IFFCO nano urea liquid plants inaugurated at Aonla and Phulpur in UP. UP में आंवला और फूल, फूलपुर में यूपी का nano urea liquid plant setup किया गया था। मेगा पुसा कृषि विज्ञान मेला इनागुरेटेड। देखो सारे के सारे कृषि विज्ञान मेला आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, बस ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मेगा पूसा कृषि विज्ञान मेला inaugurated, organised by Indian Agricultural Research, ठीक है ना। तो Indian Agricultural Research Institute IARI ने इसे ऑर्गेनाइज किया था, ओके। और वेन्यू जो है इसका न्यू दिल्ली था। थीम याद रखिएगा, थीम इसका था श्री अन्न, ठीक है ना। क्या था भाई थीम इसका? श्री अन्न थीम था, ठीक है, जो कि मिलेट्स के लिए बनाया गया था। Next, seed traceability system launched. भाई एक सीड ट्रेसेबिलिटी सिस्टम लॉन्च किया गया था जिसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि जो फार्मर्स हैं उनको अच्छे क्वालिटी के सीड गवर्नमेंट प्रोवाइड कर सके, ठीक है। अब इसका इसमें और एक चीज हुआ था, जो seed for global unity wall, ठीक है। आप जो पिक्चर में यहां देख रहे हो ऐसा एक वॉल बनाया गया था जिसमें अलग अलग सीड वो कहाँ से आए हैं, क्या है, वो सारी चीजें यहाँ पर जरूरी है। प्रोसेस नहीं, ब्रिजेस प्रोसेसिंग इंपॉर्टेंट नहीं है, जो आपके स्पाइस पार्क थे वो कहाँ है, कौन से स्टेट में है और कौन सा प्रोडक्ट जो है वहां पर डील किया जाएगा, ये तीनों याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट उसके आगे चलते हैं, millets give away is a special marketing campaign. भाई एक millets give away marketing campaign organise किया था किसने, by small farmer agri business consortium, जिसको हम एस एफ ए सी कहते हैं, ठीक है। इस कैंपेन के तहत क्या हुआ था कि SFAC aims to promote buying directly from FPO, मतलब अगर आप डायरेक्टली एफपीओ से खरीदोगे तो फार्मर्स को मार्जिन ज्यादा मिलेगा, जिससे फार्मर जो है ज्यादा से ज्यादा एग्रीकल्चर के लिए इंसेंटिवाइज होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या हुआ, next ministry of agriculture and farmers welfare to associate with Invest India. तो ये याद रखिएगा, इन्वेस्ट इंडिया के साथ जो है ये एसोसिएट हो रहे हैं कौन, ministry of agriculture and farmers welfare. उसके बाद NAFED and NCCF intervened in the market for purchase of red onion. देखो ये तो यार वैसे तो ये न्यूज पुराना हो गया है, लेकिन अगर एग्जाम में आएगा कि भाई खरीफ में रेड ऑनियन के परचेजिंग के लिए किसने मार्केट में इंटरवीन किया था, तो उसका आंसर होगा यहां पर नफेद और एनसीसीएफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट मैं बार बार क्वेश्चन कह देता हूं। Three centers of excellence for horticultural crops was approved by Mission for Integrated Development of Horticulture MIDH. MIDH के द्वारा टोटल तीन सेंटर ऑफ एक्सीलेंस अप्रूव किया गया इस साल, जिसमें जिसको मिला के टोटल 49 सेंटर ऑफ एक्सीलेंस हो गया, ठीक है। जो तीनों अप्रूव किए गए थे उनका नाम मैं बता देता हूं, centre of excellence for Kamalam dragon fruit, ठीक है, जो कि बेंगलुरु कर्नाटका में है। Centre of excellence for mango and vegetables जो कि उड़ीसा में है, जाजपुर डिस्ट्रिक्ट में। उसके बाद यहाँ पर centre of excellence for vegetable and flowers जो कि यहाँ पर गोवा में है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, seed processing and storage facility inaugurated by IGFRI Jhansi. IGFRI Jhansi ने एक seed processing and storage facility यहां पर इनाग्रेट किया। Agri Unifest inaugurated in Bengaluru, Bengaluru में एक एग्री यूनिफेस्ट कंडक्ट किया गया था। उसके बाद इंपॉर्टेंट है global millets conference inaugurated in New Delhi. New Delhi में एक ग्लोबल मिलेट्स कॉन्फ्रेंस या श्री अन्न कॉन्फ्रेंस यहां पर ऑर्गेनाइज किया गया था। ये इसमें बेसिकली एक इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है, देखो एक पोस्टल स्टैंप और करेंसी कॉइन रिलीज किया गया था जो इसी पर्टिकुलर इवेंट या मिलेट को बूस्ट करने के लिए किया गया था, ठीक है। ICAR IIMR was announced as the global centre of excellence for millets. Millets के लिए जो आईआईएमआर है, ठीक है, उसको ग्लोबल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस यहां पर डिक्लेयर किया गया, ओके। और साथ ही साथ मैं आपको एक बार पिक्चर दिखा देता हूं, देखिए ये वो कॉइन है सेवेंटी फाइव रुपीज का, ठीक है, और ये जो है वो स्टैंप है जो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स को रिप्रेजेंट करता है। Clear guys? Okay, next आ, उसके बाद यहाँ पर World Bee Day celebrated on twenty May, भाई 20 मई को वर्ल्ड बी डे सेलिब्रेट किया गया था। Honey testing labs were virtually inaugurated by the honourable agriculture minister. Okay, इसमें तीन टोटल यहाँ पर, जैसे कि रीजनल टेस्टिंग लैब बेंगलुरु में, फिर रीजनल टेस्टिंग लैब न्यू दिल्ली में, mini honey testing lab Kashmir में जो है इनागुरेट किया गया था। इसके अलावा mini honey testing lab Madhya Pradesh, उसके बाद गुजरात, देन अरुणाचल प्रदेश, हरियाणा। बस इतना याद रखिएगा नाम, ठीक है। और देखो ये इतना नहीं आएगा, ओके, आपको ये नहीं पूछेगा कि कहाँ कहाँ पे हुआ था, आपको ओवरऑल पूछेगा कि क्या किया गया था, ठीक है ना। उसके बाद बी डिजीज डायग्नोस्टिक सेंटर जो कि हैदराबाद तेलंगाना में है। On this occasion he also inaugurated bee box. एक बी बॉक्स इनाग्रेट किया गया। एक बी बॉक्स बेसिकली एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है जहां पर जो हनी फार्मर्स हैं या फिर जो एपिकल्चर प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है, उनके लिए ये फायदेमंद होगा। इसमें बी हाइव के प्रोडक्ट्स बहुत सारे अलग अलग किट्स इंट्रोड्यूस किए गए थे जो कि उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ और यूपी में, इन तीनों स्टेट में मोस्टली यहाँ पर क्या किए गए थे, आ, बनाए गए थे। हाँ, मतलब वो कमर्शियली रिलीज नहीं किया, पचहत्तर रुपीज को कमर्शियली रिलीज नहीं किया, वो बस एक मेमोरी है कि भाई हमने ना पचहत्तर रुपए का एक कॉइन जो है इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स में यहाँ पर रिलीज किया था, वो कमर्शियल यूज के लिए, मतलब किसी के पास वो पचहत्तर रुपए का कॉइन नहीं होगा, ठीक है। Next, the prime minister of India during the fourteenth conference of the parties, जिसको हम सीओपी 14 कहते हैं, ये वैसे तो थोड़ा नाबार्ड के लिए ज्यादा जरूरी है इन कंपैरिजन टू एएफओ, लेकिन फिर भी एनवायरनमेंट से रिलेटेड है तो थोड़ा सा देख लो। Prime minister of India during the fourteenth conference of the parties of the United Nations Convention to combat desertification, that is UNCCD, on 9 September 2019 announced the establishment of COESLM, मतलब Center of Excellence of Sustainable Land Management, ठीक है। इसको एस्टैब्लिश करने के लिए यहां पर कहा गया at the Indian Council of Forestry and Forestry Research and Education. उसके बाद सामर्थ कैंपेन एक लॉन्च किया गया ग्राम पंचायत लेवल पे, जो कि इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। सामर्थ कैंपेन को लॉन्च किया गया यहाँ पर पंचायत लेवल पे, किसने लॉन्च किया? By the Union Minister of Rural Development and Panchayati Raj, जो कि है राजनाथ, सॉरी राजनाथ सिंह बोल रहा हूँ, I am sorry, Shri Giriraj Singh. Okay, Samarth है क्या बेसिकली? सो ये कैंपेन है जहां पर डिजिटल ट्रांजैक्शंस को प्रमोट किया जा रहा है गांव में, ठीक है। पचास हजार ग्राम पंचायत में जो वुमेन है उनमें डिजिटल ट्रांजैक्शंस को यहां पर प्रमोट किया जा रहा है to obviously to boost digital India, और इसको लॉन्च किया गया था लखनऊ में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर महिला एसएचजी सम्मेलन ऑर्गेनाइज्ड बाय ट्राइफेड, ट्राइफेड ने यहाँ पर महिला एसएचजी सम्मेलन एक ऑर्गेनाइज किया था, ठीक है। एंड ट्राइफेड का फुल फॉर्म अगर आपको नहीं पता है भाई, Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India, ठीक है।
इसी के साथ साथ ट्राइफेड के साथ एक और इंस्टीट्यूशन मिलके इस पर्टिकुलर इवेंट को ऑर्गेनाइज किए थे, वो था एनएसटीएफडीसी। और एनएसटीएफडीसी का फुल फॉर्म है national scheduled tribes finance and development corporation, ठीक है। इसको ऑर्गेनाइज कहां किया गया था ये जरूरी है, ये ऑर्गेनाइज किया गया था Khunti district of Jharkhand. Okay, next date Rohit जरूरी नहीं है, ठीक है, जो जरूरी है वो आपका प्लेस है, ठीक है ना, प्लेस सबसे ज्यादा जरूरी है, ठीक है, not date. Okay, date एक बारी के लिए आप अगर याद नहीं भी हो रहा है तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कोई भी इवेंट का थीम, उसका प्लेस, ये बहुत क्लियरली याद होना चाहिए। उसके बाद हम आ गए हैं जून तक भाई वर्ल्ड मिल्क डे। क्या है? वर्ल्ड मिल्क डे यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाता है थर्सडे जून वन 2023, ठीक है। तो मैं एस्टिमेट कर रहा था एक ही घंटा चलेगा एंड सही में एक ही घंटे में हो जाएगा, आप लोग एक घंटे में फ्री हो जाओगे, ठीक है ना। इसलिए मैं कहता हूँ Agriculture Current Affairs बल्कि नहीं है, ठीक है ना, आप बहुत इजीली इसको कवर कर पाओगे अगर थोड़ी सी जो है आप रेगुलर हो जाओ सुबह 10 बजे Agriculture Current Affairs के क्लास में। रोज पांच मिनट के लिए मैं करंट अफेयर कराता हूं, ठीक है। अगर एक बारी के लिए एक्टिव हो जाओगे तो करंट अफेयर याद रखना इतना मुश्किल नहीं होगा। लेकिन ध्यान रखना पीडीएफ में मैं नवंबर दिसंबर के Current Affairs और जी ट्वेंटी ये सब एक्स्ट्रा डाल के दूंगा, तो पीडीएफ में आपको सारी चीजें पढ़नी है, ठीक है। चलो, World Milk Day 2023's theme is showcasing how dairy is reducing its environmental footprint. So environmental footprint is about again like carbon footprint and uh, uh, pollution. की यहाँ पर जो डेयरी है वो कैसे हमें न्यूट्रिशियस फूड प्रोवाइड कर रहा है और इसके प्रोडक्शन में ऐसा कोई नुकसान भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो थीम इसका याद रखिएगा, showcasing how dairy is reducing its environmental footprint while also providing nutritious foods and livelihoods, ठीक है। जिन्होंने सुबह वाली क्लास की होगी उनको अभी बहुत इजी लग रहा होगा, ठीक है, जिन्होंने नहीं की होगी उनको लग रहा होगा यार इतना सारा करंट अफेयर कहाँ से आ गया, ठीक है। फिर भी मैं काफी स्पीड मैंने पढ़ाया है, ठीक है, अगर धीरे धीरे पढ़ाता तो काफी टाइम लगता, मैंने काफी स्पीड से भी पढ़ाया है आप लोगों को ताकि आपका क्लास बहुत ज्यादा लंबा ना हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Stock limits were imposed on tur and urad dal 31 October 2023। ये याद रखिएगा कि यार तुर और उड़द दाल का जो स्टॉक लिमिट है वो कब आया था, यहां पर डेट इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। सो 31 अक्टूबर 2023 को यहां पर स्टॉक लिमिट को इंपोज किया गया था सारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटोरीज में, ठीक है। इतना जो है आपको याद रखना है। अब स्टॉक लिमिट कितना इंपोज किया गया था आप अगर याद रख सकते हो तो अच्छी बात है, अगर नहीं याद रहता है तो एटलीस्ट कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। स्टॉक लिमिट की अगर बात करेंगे, होलसेलर्स के लिए 200 मैट्रिक टन, रिटेलर्स के लिए 5 मैट्रिक टन, रिटेल आउटलेट के लिए 5 metric ton, depot big chain retailers के लिए 200 मैट्रिक टन, प्रोसेसर्स और मिलर्स के लिए last three months of production और 25% ऑफ एनुअल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी, मतलब उनका जो कैपेसिटी है प्रोसेसिंग करने का उसके 25% तक जो है वो यहां पर रिटेन कर सकते हैं। सारे बच्चों को टेलीग्राम लिंक कमेंट में दे रखा है, प्लीज ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे पीडीएफ मिलेगा, लेकिन पीडीएफ कल मिलेगा।
हर एक मैराथन का पीडीएफ उसके अगले दिन मिलेगा, बस जो लास्ट के दो मैराथन होंगे उनका सेम डे पे मिलेगा। 26 और 27 के मैराथन का सेम डे पे मिलेगा। बाकी जितने भी आपके मैराथन्स हैं, जितने भी आपके hard day 20 days hard challenge के पीडीएफ हैं, वो आपको टी प्लस वन मतलब एक दिन अगले दिन मिलेगा, क्योंकि मुझे कुछ चीजें एडिशन करनी है, कुछ एक्स्ट्रा चीजें आपको देनी है, इसलिए, ठीक है। बाकी रेगुलर क्लास का पीडीएफ आपको जो है वहां पर आ, आ, जो है वो, वो भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। Last three months of production और 25% ऑफ एनुअल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी। इंपोर्टर्स के केस में they are not to hold imported stock beyond 30 days. मतलब अगर एक इंपोर्टर ने आज तूर या उड़द को इंपोर्ट किया है तो वो आज से लेके 30 दिन तक ही उसे होल्ड कर सकता है, उससे ज्यादा होल्ड नहीं कर पाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट, उसके बाद चलते हैं यहां पर <clears throat> second meeting with leading oil producers association convene. Actually ये मीटिंग इंपॉर्टेंट नहीं है, ये दोनों फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, ठीक है। C S E A I E solvent extraction association of India और IFPA Indian vegetable oil producer association, ये दोनों फुल फॉर्म को प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं यहां पर <clears throat> क्या हो गया, स्लो हो जाता है बेचारा। चलो भदरवा, हाँ ये अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा guys. Bhaderwah has emerged uh, as the lavender capital of India and agri startup destination, ठीक है। सो भदरवा जो कि जम्मू कश्मीर है वो यहाँ पर लैवेंडर कैपिटल ऑफ इंडिया बन गया था 2023 में। Started a two day lavender festival at Bhaderwah in Jammu region. Jammu के भदरवा में एक दो दिन का एक लैवेंडर फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया। सीएसआईआर का एक एरोमा मिशन है जो कि एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है जिसके तहत जो है लैवेंडर कल्टीवेशन को बूस्ट किया जाता है, प्रमोट किया जाता है जम्मू कश्मीर के टेम्परेट रीजन में, ठीक है। ध्यान रखना ड्राई कंडीशंस, एरिड कंडीशन सिर्फ गर्मी में भी नहीं होता है, ड्राई और एरिड कंडीशन ठंड के जगह पे भी होता है। तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए जो टेम्परेट रीजन है जम्मू कश्मीर के, वहां पर भी जो है लैवेंडर कल्टीवेशन को प्रमोट किया जा रहा था। CSIR IIIM Indian Institute of Integrative Medicine has developed an elite variety. ये वेराइटी का नाम याद रखिएगा जिसका नाम है आर आर एल ट्वेल्व। ये जो है लैवेंडर का एक वेराइटी है। Okay, next main product sold. भाई लैवेंडर में कौन से प्रोडक्ट्स हैं जो सेल होते हैं? जो एक तो है ड्राई फ्लावर्स, फ्लावर्स को ड्राई करके सेल किया जाता है फॉर कॉस्मेटिक पर्पस, कुछ लोग डेकोरेशन पर्पस के लिए भी खरीदते हैं। लैवेंडर प्लांट्स को डायरेक्टली बेचा जाता है, साथ ही साथ लैवेंडर ऑयल को मेडिसिनल प्रॉपर्टीज और एरोमेटिक प्रॉपर्टीज इसमें पाया जाता है। Bhaderwah is described as the birth place of India's purple revolution. Purple revolution किसके लिए है? लैवेंडर के लिए है, ठीक है। Next, FIFA urged to unite against the WHO's initiative of grow food not tobacco. ठीक है, तो फाइफा ने यहां पर क्या किया, WHO का एक इनिशिएटिव है ग्रो फूड not tobacco, उसके लिए लोगों को यूनाइट करने की कोशिश की। अब क्या था कि बेसिकली हम अगर आ, कंप्लीटली स्टार्वेशन को खत्म करना चाहते हैं तो हमें टोबैको की जगह फूड को ग्रो करना चाहिए। लेकिन the problem is जो बच्चों को खाना नहीं मिलता है वो उनको इसलिए नहीं मिलता है क्योंकि वो परचेज नहीं कर पाते हैं, वो पुअर हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर बहुत सारा डिबेट हुआ था, कुछ लोगों ने बोला कि भाई टोबैको का कल्टीवेशन तो बहुत कम होता है, बहुत कुछ पॉइंट परसेंटेज में है, तो वो कैसे फूड को अफेक्ट कर रहा है। भाई लोग स्टार्वेशन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनके पास पैसे नहीं है, मतलब वो पुअर कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, इसलिए वो स्टार्व कर रहे हैं। खाने नहीं मिलने, अकाल से तो कोई स्टार्वेशन कर नहीं रहा है। तो काफी ज्यादा जो है यहाँ पर आ, हुआ था डिस्कशन कि भाई क्या है क्या नहीं। तो 31 मई 2023 को WHO and public health champions around the world came together to celebrate World No Tobacco Day, ठीक है ना। इस साल का थीम था ग्रो फूड not tobacco, ठीक है ना। FIFA has urged the world wide farming community to unite against the World Health Organization's initiative of grow food not tobacco, which advocates for substituting, substituting tobacco farming with alternative food crops, ठीक है। उसके बाद आता है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 2023, 2023 का वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे यहाँ पर ऑब्जर्व किया गया, ठीक है। थीम था बीट प्लास्टिक पोल्यूशन, आपको पता है भाई प्लास्टिक कितना पोल्यूशन क्रिएट करता है, तो बीट प्लास्टिक पोल्यूशन इसको होस्ट किया था इस साल आइवरी कोस्ट अफ्रीका ने in partnership with Netherlands. India में एक mega event on mission life organise किया गया था ऑन वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, ठीक है। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे जो हर साल 7 जून 2023 को ऑर्गेनाइज किया जाता है और इसका थीम होता था इस साल फूड स्टैंडर्ड्स सेव्स लाइफ्स, ठीक है। इस साल जो है वो fifth world food safety day celebrate किया गया था। हमारे कंट्री में FSSAI food safety and standards of India जो है फूड सेफ्टी का ध्यान रखता है। रिसेंटली जनवरी के महीने में national food festival FSSAI और नेस्बी ने मिलकर ऑर्गेनाइज किया था। मैं वहां गया भी था कि आप लोगों के लिए अगर कोई इन्फॉर्मेशन शॉर्ट मिलेगा, लेकिन कोई इन्फॉर्मेटिव शॉर्ट मिला नहीं और जो बाहर पचास रुपए का चीज था वो सौ डेढ़ सौ रुपए का मिल रहा था खाने के लिए, ठीक है। चलो next, 2000 PACS allowed to open प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र। अब आप बोलोगे सर एग्रीकल्चर में भारतीय प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र का क्या रिलेशन है, ठीक है। सो देखो रिलेशन ये है कि जो प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र है इसको ओपन करने की जो जिम्मेदारी है वो पैक्स को दी गई है, जो कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, primary agricultural credit cooperative societies, ठीक है। तो ये 2000 पैक्स जो है यहां पर क्या करेंगे, प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र के तहत जन औषधि केंद्र जो है यहां पर ओपन करेंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Procurement ceiling of 40% removed of tur, urad and masoor under the price support scheme. भाई प्राइस सपोर्ट स्कीम के तहत यहां पर तूर, उड़द और मशरूम में एक 40% का प्रोक्योरमेंट सीलिंग था, उसे रिमूव कर दिया गया ताकि जो है ज्यादा से ज्यादा फार्मर इसको कल्टीवेट करें और इसको बेचने के लिए मोटिवेट हो।
India and Republic of Suriname signed three memorandums of understanding in the health and agriculture sector. ठीक है, इंडिया और रिपब्लिक ऑफ सुरीनेम ने यहाँ पर तीन एमओयू साइन किए, ठीक है, ताकि वो 2023 से 2027 के बीच में एग्रीकल्चर के अलग-अलग काम जो है कर सके। ठीक है, President Draupadi Murmu was conferred with Suriname's highest civilian award, the Grand Order of the Chain of the Yellow Star. ठीक है, इसका नाम क्या है? The Grand Order of the Chain of the Yellow Star. ये अवार्ड दिया गया था हमारे प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी को, ठीक है, by the President Chandrika Persad Santokhi to honour the South American nations deep rooted bilateral cultural ties with India. India के साथ इसके, अ, जो रिलेशनशिप है वो काफी अच्छे हैं, इसीलिए यहां पर ये सम्मान दिया गया था। नेक्स्ट, उसके बाद आता है भाई एमएसपी, और ये जो है सबके जुबान पे होने चाहिए, ठीक है ना, पीडीएफ के अंदर होगा, आप चाहो तो अभी के अभी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। 2023-24 के खरीफ एमएसपी जो है वो रिलीज कर दिए गए थे, मूंग, सेसमम, ग्राउंडनट, कॉटन, ये सारी चीजें। आप देखो इसमें याद क्या रखना है, सबसे पहला चीज, एक तो मेजर क्रॉप्स के एमएसपी आपको याद रखने हैं भाई, चावल और गेहूं, कॉटन, इनके तो वैसे भी पूछ दिए जाते हैं, ठीक है, हालांकि इसमें आपको गेहूं नहीं मिलेगा क्योंकि ये खरीफ का है, ठीक है। जो आपको ध्यान रखना है कि कितना इंक्रीज हुआ है, ठीक है, अगर यहाँ पे ध्यान दोगे सबसे ज्यादा इंक्रीज हुआ है मूंग में, ठीक है। देखो दो तरह के इंक्रीज हैं, एक इंक्रीज है आपका पैसे के टर्म्स में, एक इंक्रीज है आपका परसेंटेज के टर्म्स में। परसेंटेज के टर्म्स में अगर देखेंगे सबसे ज्यादा मूंग में है 10.4, सेसमम में 10.3, ग्राउंडनट में 9, सबसे कम है उड़द में 5.3, ठीक है। पैसे के टर्म्स में अगर आप देखोगे 803, 805, 805, 805, 805 रुपए का इंक्रीज सबसे ज्यादा है सेसमम या तिल में। सबसे कम इंक्रीज कहाँ है? 527, 268, 210, एक सौ तैंतालीस, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस मेज, ठीक है। सो मेज में सबसे कम इंक्रीज है पैसे के टर्म्स में, ठीक है, क्लियर। इस तरह के क्वेश्चंस जो है वो ज्यादातर देखने को मिलते हैं एमएसपी से। Fifth state food safety index unveiled on World Food Safety Day. World Food Safety Day के दिन जो है पांचवा स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स यहां पर बताया गया, जिसमें लार्ज स्टेट के कैटेगरी में सबसे फूड, सबसे फूड के मामले में सेफ स्टेट केरला रहा है, सेकंड में पंजाब और थर्ड में तमिलनाडु। यहां पूरी लिस्ट है, लार्ज स्टेट में केरला टॉप पे है, उसके बाद पंजाब और तमिलनाडु, स्मॉलर स्टेट्स में गोवा जो है यहां पर लीडर है, उसके बाद मणिपुर और Sikkim. Additionally Jammu and Kashmir, Delhi and Chandigarh secured the first, second and third ranks respectively among the union territories, ठीक है। नेक्स्ट, उसके बाद paddy straw management and action plan workshop organised by the Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Government of India, the state of Punjab and PAU. तो paddy straw management and action plan यहां पर प्लान किया गया था या बताया गया था किसके द्वारा? By Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Government of India और पंजाब के स्टेट और पीएयू, इन, इन लोगों ने मिला के, ठीक है। नेक्स्ट, तो आप बस याद रख सकते हो कि मिनिस्ट्री, पंजाब और पीएयू तीनों ने मिलकर इसे किया था। ICAR signed MOU MOU with Amazon Kisan, ये जरूर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग विजिट भी कर सकते हो इसका साइट अमेजॉन किसान है, जहां पर फार्मिंग से रिलेटेड बहुत सारी चीजें अमेजॉन पे अवेलेबल होते हैं। तो आईसीएआर ने इनके साथ एक एमओयू साइन किया बूस्ट करने के लिए। एसके एसकेयूएसटी के एंड जो शेरे कश्मीर यूनिवर्सिटी है and Mountain Agriculture Research and Extension Service Station MARS team have successfully preserved and domesticated organic black cumin in the Gurez Valley of North Kashmir region. ठीक है, नॉर्थ कश्मीर में यहां पर क्या किया गया था कि ग्यूरेज वैली में एक ब्लैक क्यूमिन के और ऑर्गेनिक ब्लैक क्यूमिन के वैरायटी को प्रिजर्व किया गया था। ठीक है, next, the project was initiated in 2019, 2019 में ये जो ब्लैक क्यूमिन है, ठीक है, इसके प्रोजेक्ट को इनिशिएट किया गया था under the leadership of chief scientist professor Mohammad Anwar Khan. Okay, market value black cumin का 8000 पर किलोग्राम है भाई, बहुत महंगा है। ठीक है, वैसे स्पाइसेस काफी महंगे होते हैं, वो बात ये है ना कि हम लोग स्पाइसेस कम कम लाते हैं, रिक्वायरमेंट कम रहता है, इसलिए पता नहीं चलता है, वरना किलो का भाव स्पाइसेस का बहुत ज्यादा है। ठीक है ना, ओके, हाँ, पर पैसा और परसेंटेज बोथ से आ सकते हैं क्वेश्चन, एब्सोल्युटली करेक्ट रोहित। ठीक है, so hybrid varieties including S K A U S T case कला काला जीरा वन, ठीक है, पहला वैरायटी क्या है, काला जीरा वन, इसका जो यील्ड परफॉर्मेंस है वो 200 किलोग्राम प्रति ढाई एकड़ है, ढाई एकड़ में ये 200 किलोग्राम या प्रति हेक्टेयर में ये 200 किलोग्राम जो है यील्ड दे सकता है, जबकि बाकी भी ऐसे कुछ सिलेक्शन है जो दो ढाई सौ से लेके 300 किलोग्राम तक यील्ड दे सकते हैं। ठीक है, उसके बाद भाई सीएसए, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर Chandrashekhar Azad University of Agriculture and Technology से हैं, भाई 2023 में आपके यूनिवर्सिटी से, जहां से मैंने भी अपना पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, ठीक है, इस यूनिवर्सिटी से एक पीएचडी स्टूडेंट है जिनका नाम है सुबी बन्नो। ठीक है, इन्होंने यहाँ पर क्या किया था, एक बिस्किट बनाया था जो कि कोडो मिलेट से बना था। ठीक है, क्योंकि इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट चल रहा है और इनका ये I guess project होगा। ठीक है, तो इन्होंने यहां पर कोडो मिलेट बनाया था जो कि एक गवर्नमेंट इनिशिएटिव का हिस्सा था to promote the consumption of coarse grains. ठीक है ना, ओके, सो कोर्स ग्रेन्स को प्रमोट करने के लिए यहां पर बनाया गया था। अच्छा, आप में से कितने स्टूडेंट्स हो भाई चंद्रशेखर आजाद यूनिवर्सिटी से? बस एक रोहित, और कोई नहीं है। The biscuits are made from a combination of kodo millet, jaggery, dry fruits and low-fat butter with the option of using pure cow's desi ghee. ठीक है, देसी घी वाले ऑप्शंस भी थे। Okay, offering a healthier alternative to traditional varieties. तो ये इसके पिक्चर्स हैं, कुछ ऐसे दिखते थे। नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> स्टॉक फूड साइंस से किया होगा, होम साइंस रोहित, जहां तक मुझे लगता है, ठीक है। Stock limits on the wheat with immediate effect from 12th June 2023 and will be applicable until 31st March 2023 24। तो ये तो अभी वैसे भी एक करंट अफेयर है, ठीक है, जो एग्जिस्टिंग है। भाई वीट में, वीट पे स्टॉक लिमिट लगाया गया था 12 जून 2023 से लेके 31 मार्च 2024 पे, ठीक है, कि जो ट्रेडर्स और होलसेलर हैं वो 3000 मीट्रिक टन से ज्यादा जो है यहाँ पर नहीं कर सकते हैं स्टोर। रिटेलर्स 10 मीट्रिक टन से ज्यादा नहीं कर सकते हैं, big chain retailer again 10 metric ton से ज्यादा नहीं कर सकते हैं, और डिपोज में 3000 मीट्रिक टन होना चाहिए। Processor 75% of the annual installed capacity. एक समिट हुआ था गोवा में जिसका नाम है साई 20, और इसका जो मेन एजेंडा था वो था ब्लू इकोनॉमी। क्या था भाई? Blue economy. तो इसी बात पे ब्लू इकोनॉमी क्या है जरा समझ लेते हैं। भाई ब्लू इकोनॉमी कहता है कि हमारा जो ओशन है, हमारे जो ओशन और वाटर बॉडीज है, उसके रिसोर्सेस को धीरे-धीरे सस्टेनेबल तरीके से यूज करना, कंजर्व करना, ताकि हमारे इकोनॉमी भी ग्रो हो, हमारे लाइवलीहुड्स भी चले, और साथ ही साथ जो ओशन का हेल्थ है, मतलब जो ओशन का इकोसिस्टम है वो खराब ना हो, ठीक है ना। Okay, BU university Jhansi, okay, ठीक है। Next, India sea food exports touch an all time high in FY 2022-23। भाई फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में इंडिया का जो सी फूड एक्सपोर्ट है वो सबसे पीक पे था, सबसे ज्यादा था, और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आप सभी के लिए यहां पर हो सकता है। क्यों? क्योंकि ये स्टैटिस्टिकल डेटा है और स्टैटिस्टिकल डेटा का एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है। India achieved an all time high export. इसमें जो मेजर एक्सपोर्ट का आइटम था वो था फ्रोजन श्रिम्प, ठीक है, जो आपका प्रॉन्स झींगा होता है, ठीक है। सेकेंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टेड आइटम था फ्रोजन फिश। मेजर इंपोर्टर किसने सबसे ज्यादा इंपोर्ट किया इंडिया से? United States of America. Second largest importer China था, थर्ड था यूरोपियन यूनियन, फोर्थ था साउथ ईस्ट एशिया, फिफ्थ था जापान। तो आप इतना याद रखना, इतना यहां तक जरूरी है। Second largest importer, major importer, और हमारे में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट क्या किया गया और हमारा प्लेस क्या था इस एक्सपोर्ट में, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट, उसके बाद थोड़ा और है, मेरे ख्याल से हम लोग जुलाई तक पहुंच गए, अगस्त सितंबर कर लेंगे। अक्टूबर नवंबर दिसंबर आपने किया होगा, नहीं भी किया होगा तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर का जो करंट अफेयर है उसका वॉल्यूम काफी कम था। इसमें मैं आपको अक्टूबर नवंबर दिसंबर के करंट अफेयर प्लस जी ट्वेंटी और जितने भी स्पेशल चीजें हैं वो सारी चीजों को ऐड करके कल सुबह आपको टेलीग्राम चैनल में इसका पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है ना। ओके, जैसे कि फॉर एग्जांपल गुजरात का स्टेट स्टेट फिश डिक्लेयर हुआ था, तो ये सारी चीजें मैंने रिसेंटली कराई थी तो इसलिए मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किए हैं, ठीक है। कुछ कुछ चीजें जो है वो मैं ऐड कर दूंगा, कर, करके आपको ऐड करके ही दूंगा, ठीक है।
Basic import duty on refined soybean oil and refined sunflower oil reduced, ठीक है ना। सो यहां पर जो रिफाइंड सोयाबीन और सनफ्लावर ऑयल है उसमें जो बेसिक इंपोर्ट ड्यूटी है उसे यहां पर रिड्यूस कर दिया गया, ठीक है। अब basic import duty on refined soybean oil जिसका एच एस कोड 15079010 है। आप बोलोगे सर एच एस कोड क्या है? एक्चुअली फूड साइंस के स्टूडेंट्स को पता होगा, एच एस कोड कहते हैं हार्मोनाइज्ड सिस्टम कोड। ये एक ऐसा कोड है जिसके मदद से हम प्रोडक्ट के बारे में सारे इंफॉर्मेशन जो है, ठीक है, आ, हम हम यहाँ पर इकट्ठा कर सकते हैं, ठीक है। So and refined sunflower oil, इसका एचएस कोड याद रखने की आपको जरूरत नहीं है, ये जस्ट इंफॉर्मेशन है। आपको याद क्या रखना है, साढ़े सत्रह प्रतिशत से ये टैक्स रिड्यूस होके साढ़े बारह परसेंट हो गया, ठीक है। कब से हुआ? पंद्रह जून से हुआ। कब तक रहेगा? इकतीस मार्च 2024 तक रहेगा। रीजन क्या था भाई? रशिया और यूक्रेन के वॉर के वजह से एडिबल ऑयल के प्राइसेस काफी बढ़ गए थे, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था, इसीलिए यहाँ पर जो इंपोर्ट ड्यूटी या टैक्स था उसको रिड्यूस करा कर दिया गया था, ठीक है। कर्नाटका राज्य राइता संघ जो कि के आर आर एस है, launches Raita Satyagraha demanding the repeal of anti farmer laws, namely the Karnataka land reforms act, anti cow slaughter and APMC act. तीन एक्ट थे जिसके वजह से कर्नाटका में ये आंदोलन हुआ था, जिसका नाम था रायता सत्याग्रह। रायता मतलब फार्मर्स होते हैं, ठीक है। तो कर्नाटका राज्य रायता संघ मतलब ये एक संघ है जहां पर कर्नाटका स्टेट के जो फार्मर्स हैं वो हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तीन चीजों के अगेंस्ट हुआ था, एक है आपका कर्नाटका लैंड रिफॉर्म्स एक्ट, एक है एंटी काउ स्लॉटर और तीसरा है एपीएमसी एक्ट, ठीक है। नेक्स्ट, नहीं दे सकते आप, फोर्थ ईयर कंप्लीट होना चाहिए बीएस IBPS AFO का फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। पीडीसी आपके हाथ में होना चाहिए, पीडीसी हो या मतलब बस आपका जो फाइनल ओजीपी है ना वो आपको पता होना चाहिए। Dharmendra Pradhan inaugurated Gabon's inaugural agri SEZ मतलब special economic zone project from New Delhi, ठीक है। The initial phase of the programme involved a group जहां पर 30 फार्मर और 20 स्टूडेंट थे जो BSc, MSc agri, BTech, MTech engineering pursue कर रहे थे ओडिशा के गजपति डिस्ट्रिक्ट से। ये क्या करेंगे, ये जाएंगे इस प्रोग्राम के तहत और ये agri technical and technical consultant बनेंगे एग्री एसईजेड में, ठीक है। जो एग्री के स्पेशल इकोनॉमिक जोन है वहां पर ये एग्री टेक्निकल और टेक्निकल कंसल्ट बनके काम करेंगे, ठीक है, प्रोजेक्ट को डेवलप करेंगे। Next, what is the objective of agri SEZ? मैंने एक क्वेश्चन बीच में डाल दिया है कि किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं। चलो बताओ क्या होगा इसका answer. What is the objective of the Agri SEZ project in Gabon? Answer please. Gabon का जो एग्री एसईजेड प्रोजेक्ट है, ठीक है, उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है?
अभी तो पढ़ाया, सो रहे हो सब लोग, पढ़ नहीं रहे हो, सो रहे हो, पक्का सो रहे हो। क्लास चला के हम लाइव हैं बोल के सो गए सब। To promote tourism, to increase industrialization, to boost agriculture, to provide health care facilities. क्या होगा इतना टाइम लोगे आंसर करने में? धन्य हो प्रभु, धन्य हो। हाँ यार, क्लियरली दिख रहा है भाई, एग्री एसईजेड की बात कर रहे हैं, टू बूस्ट एग्रीकल्चर होगा, बात खत्म। इतना कौन सोचता है यार, मतलब पढ़ाने के बाद तुरंत नहीं बोल पा रहे हो answer. Nutri Hub. Nutri Hub is the government of India supported technology business incubator hosted by IIMR Hyderabad. भाई IIMR Hyderabad मतलब Indian Institute of Millet Research ने एक न्यूट्री हब नाम का प्रोजेक्ट जो है वो एक बेसिकली एक बिजनेस मॉडल है, उसको स्टार्ट किया था, ठीक है। Minister of State for Agriculture and Farmers Welfare Sushri Shobha Karandlaje launch three books, ठीक है, तीन बुक उन्होंने लॉन्च किया और ये बुक के नाम सबको याद होने चाहिए। सबसे पहला है मिलेटोलॉजी। क्या है भाई मिलेटोलॉजी? ये एक डेडिकेटेड मिलेट कुकबुक है, मतलब मिलेट से रिलेटेड खाना बनाने के तरीके इसके अंदर हैं, जो कि इंडियन शेफ और क्यूलिनरी प्रोफेशनल्स ने डिजाइन किया है। It was designed by Indian Federation of Culinary Association. उसके बाद culinary delights millets traditional recipes and savouries by IIMR। आपने देखा होगा, मैंने कुछ दिन पहले एक शॉर्ट्स डाला था, भुवनेश्वर गया था मैं, वहां पर एक मेला होता है, तोशाली मेला कहते हैं उसे, बेसिकली हैंडीक्राफ्ट्स का मेला होता है। वहां पर मिलेट का प्रमोशन हो रहा था, मिलेट्स के अलग अलग डिश मिल रहे थे, ठीक है, हमने कुछ डिशेस ट्राई भी किए थे, काफी अच्छे थे, ठीक है, तो मैंने वहां से एक शॉर्ट्स भी आप लोगों के लिए बनाया था। Culinary Delights, Millets, Traditional Recipes and Savories by IIMR, a compendium of Indian millet startups during the event, ठीक है ना। सो यहाँ पर ये तीनों बुक्स को रिलीज किया गया था, ये इनके नाम जो है आपको ध्यान में रख रहे हैं, सुन रहे हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट, थोड़ा सा और है, ठीक है, मुझे पता है क्वेश्चन आंसर करना ज्यादा मजा आता है, लेकिन यार अब करंट अफेयर्स भी तो पढ़ना पड़ेगा ना, ठीक है, क्या करें। जब मैं क्वेश्चन आंसर कराऊंगा ना, ठीक है, एग्रोनॉमी के मैराथन में, तो आप लोग टेंशन फ्री होके एकदम मस्त क्वेश्चन आंसर कीजिएगा। इसलिए इसलिए मैंने इसको बहुत लंबा नहीं रखा, मैंने इतना ही कंटेंट रखा कि डेढ़ घंटे दो घंटे में ये कंप्लीट हो जाए। मुझे लगता है ट्वेल्व थर्टी या ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलो थोड़ा सा और ध्यान दे दो। The government of India allowed the export of broken rice to Indonesia, Senegal and Gambia, ठीक है ना। सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहां पर ब्रोकन राइस के एक्सपोर्ट पे प्रोहिबिशन लगा रखा था, तो उन्होंने तीन जगह जो है इसको अलाउ कर दिया, जो कि है इंडोनेशिया, सेनेगल और गैम्बिया, और व्हीट एक्सपोर्ट को नेपाल के लिए अलाउ कर दिया। जो सबसे ज्यादा बेनिफिट हुआ है वो हुआ है इंडोनेशिया का। किसका हुआ है? इंडोनेशिया का, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
Biofortified durum wheat variety released. अच्छा, ड्यूरम व्हीट का सब कुछ पता है ना, याद है ना सबको, एस्टिवम, ड्यूरम, ठीक है ना। सो ड्यूरम व्हीट यहाँ पर रिलीज किया गया, जो कि बेसिकली यहाँ पर D D W five fifty five और D B W three sixteen, ये दोनों यहाँ पर रिलीज किए गए वेराइटीज, जो कि यहाँ पर बायोफोर्टिफाइड वेराइटीज है, ठीक है। नेक्स्ट, वो, वो वैसे डी डी डब्ल्यू फिफ्टी फाइव जो है ना, ये आपका बायोफोर्टिफाइड वेराइटी है, और ये आपका जो है that is basically आपका रोटी वाला वेराइटी, ठीक है। D B W three sixteen Karan Prema, ये आपका रोटी वाला वेराइटी है। ये वाला जो आपका है this is the biofortified durum wheat variety, ठीक है। ये दो वेराइटीज इस साल रिलीज किए गए थे, काफी चर्चे में भी थे। Okay, next, PM Kisan mobile app with face authentication feature. आपने देखा होगा ना, बहुत सारे आ, क्या कहते हैं, बहुत सारे एप्लीकेशंस में फेस ऑथेंटिकेशन का फीचर आता है, तो पीएम किसान एप्लीकेशन में भी फेस ऑथेंटिकेशन फीचर को इंट्रोड्यूस किया गया। Farmer can complete e KYC remotely, ठीक है ना। फेस ऑथेंटिकेशन मतलब यहाँ पर जो जैसे कि केवाईसी वगैरह करने के लिए आप वीडियो कॉल से जो है यहाँ पर केवाईसी कर पाओगे, घर में आराम से जो है अपना फेस को स्कैन करके बिना कोई ओटीपी या फिंगरप्रिंट के जरूर मदद से आप जो है इसमें केवाईसी कंप्लीट कर पाओगे। किसमें? पीएम किसान में। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने एक आईएस का नंबर रिलीज किया, मतलब आईएस का मतलब इंडियन स्टैंडर्ड्स 18267 is to 2023। ये किसके लिए हुआ था? एग्री बाई प्रोडक्ट यूटेंसिल। आपने अक्सर देखा होगा भाई बैम्बू से या बाकी कोई चीज से यूटेंसिल बनते हैं, ठीक है, पेपर हो गया, तो जो बाई प्रोडक्ट है जैसे कि बैगेज हो गया, शुगर केन में जो बैगेज मिलता है, ठीक है, तो इस चीज में जो है यहाँ पर क्या होता है, एग्री बाई प्रोडक्ट के जो यूटेंसिल्स हैं उनके लिए एक बीआईएस मार्क रिलीज किया गया, मतलब बेसिकली स्पेसिफिकेशंस को रिलीज किया गया, ठीक है। उसके बाद ministry of agriculture and farmers welfare signed MOU with Pixxel Space India Private Limited. Pixxel Space India Private Limited के साथ मिलके एक यहाँ पर एग्री यहाँ पर एक एमओयू साइन किया गया। It aims to develop various geospatial solutions on pro bono basis for the Indian agriculture ecosystem. Indian agriculture ecosystem के लिए प्रिसीजन एग्रीकल्चर के थ्रू एग्रीकल्चर को डेवलप करने के लिए इसे किया गया था। एग्रीकल्चर से रिलेटेड सारी पोस्ट आपको देखने को मिलेगी उस पे, किस पे बताइए। Next, this will enable the government to develop use cases with hyperspectral data. तो हाइपरस्पेक्ट्रल डेटा के मदद से गवर्नमेंट को यहां पर क्या मिलेगा, आ, इस पर्टिकुलर पिक्सल ऐप को यूज करके एग्रीकल्चर को डेवलप करने का यहां पर ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
उसके बाद एफ नंदी, एफ नंदी की अगर बात करेंगे तो NOC approval for new drug and inoculation system, ठीक है, एक नया अप्रूवल सिस्टम आया जो कि बेसिकली किसी भी तरह के न्यू ड्रग या इनोकुलेशन सिस्टम के लिए बना था। ये पोर्टल को यहाँ पर डेवलप किया गया था तो एक to expedite the regulatory process for approval, ठीक है, ओके। सो प्लीज यार एग्रीकल्चर ऐसे प्रमोशन मत करो वरना फिर कोई पीछे से ब्लॉक कर देगा, फिर आप क्लास नहीं अटेंड कर पाओगे, ठीक है ना। ओके, सो क्लास पे फोकस कीजिए please. Okay, this portal has been developed to expedite regulatory process for approval of animal drugs and vaccines. जो एनिमल ड्रग्स और वैक्सीन्स हैं, ठीक है, को यहाँ पर क्या करते हैं कि उसको डेवलप करने के लिए यहाँ पर बेसिकली क्या क्या किया जाएगा, अरे नया अप्रूवल सिस्टम आया है यार, इतना क्यों सोच रहे हो, ठीक है। इसको डेवलप किया गया था through the Centre for Development of Advanced Computing CDAC in coordination with Central Drug Standard Organisation. जो यहाँ पर सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, उसके तहत जो है यहाँ पर क्या किया गया था, इसको रिलीज किया गया था। सिंपल है, हमें याद क्या रखना है। अच्छा मैंने यहाँ पे एफ क्यों लिखा है, मैं भी तब से सोच रहा हूँ मैं कुछ तो इसमें गड़बड़ कर रहा हूँ भाई। एफ कुछ नहीं है, बस नंदी है, ठीक है ना, नंदी है। नंदी का फुल फॉर्म है NOC approval for new drug and inoculation system. इसमें पूछा क्या जाएगा कि भाई किस लिए आया था और किसने डेवलप किया था, that's it, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Sulphur coated urea introduced in the country for the first time. पहली बार के लिए सल्फर कोटेड यूरिया, ये यूरिया गोल्ड को इंट्रोड्यूस किया गया था। अब ये क्या करता है, सॉइल में नाइट्रोजन के साथ साथ सल्फर को भी जो है यहां पर एनरिच करता है, सल्फर के कंसंट्रेशन को इंक्रीज करता है, ठीक है। और ये काफी ज्यादा इकोनॉमिकल है, स्लो रिलीज नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर है, तो नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर का जो यूज है वो काफी कम हो जाता है। सल्फर कोटेड यूरिया या urea gold is being introduced in the country for the first time. It is more economical and efficient than the currently used neem coated urea. So अभी का जो नीम कोटेड यूरिया है उससे ज्यादा इकोनॉमिकल और ज्यादा एफिशिएंट है। It will address sulphur deficiency. Soil में अगर सल्फर डेफिशिएंसी होगा तो ये उसमें हेल्प करेगा, और साथ ही साथ it will also save input cost. क्या सेव करेगा? इनपुट कॉस्ट को सेव करेगा फार्मर्स के लिए और फार्मर्स के इनकम को एनहांस करेगा by enhancing the production and productivity. PM program for restoration, awareness, generation, nourishment and amelioration of Mother Earth, जिसका पूरा नाम है पीएम प्रणाम, ठीक है। इसको लॉन्च किया गया था ताकि जो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज हैं वो बहुत ज्यादा केमिकल फर्टिलाइजर को इरेशनली या इम्बैलेंस तरीके से यूज ना करें, एक प्रॉपर बैलेंस्ड यूज करें फर्टिलाइजर्स का और किसी भी तरह का पॉल्यूशन ना हो, ठीक है। नेक्स्ट, रिपोर्ट फिश डिजीज, ठीक है, रिपोर्ट फिश डिजीज एक एंड्रॉयड बेस्ड मोबाइल एप्लीकेशन को यहां पर रिलीज किया गया, जिसके थ्रू जो फिश फार्मर्स हैं वो डायरेक्टली हमारे जो फिशरीज ऑफिसर हैं, डिस्ट्रिक्ट फिशरीज ऑफिसर हैं, उनके साथ कनेक्ट कर पाएंगे। कनेक्ट करके जो भी उनका प्रॉब्लम होगा वो बता पाएंगे और उसके लिए वो टेक्निकल असिस्टेंस ले पाएंगे। इसको डेवलप किया किया था ICAR National Bureau of Fish Genetic Resources लखनऊ ने, ठीक है, और ये इसका पिक्चर है यहाँ पर, ठीक है। Next, highest ever fair and remunerative prices of rupees 315 per quintal approved for sugarcane farmers for sugar season. Sugar season 2023-24 के लिए जो एफआरपी सेट किया गया था वो तीन सौ पंद्रह रुपए पर क्विंटल था, जहां पर बेसिक रिकवरी रेट 10.25% था। साथ ही साथ यहां पर जो प्रीमियम अप्रूव किया गया था वो प्रति क्विंटल 3.07 रुपीस का था, 0.1% के रिकवरी रेट पे, ठीक है। और अगर ये रिकवरी रेट दस टेन पॉइंट टू फाइव परसेंट के ऊपर आया तो फिर ये 3.07 पर क्विंटल के हिसाब से ये भी डिक्रीज भी होता है। रिकवरी रेट डिक्रीज होगा तो प्रीमियम भी डिक्रीज होगा। The cost of production of sugarcane for the sugar season is rupees 157 per quintal, मतलब प्रति क्विंटल के पीछे एक सौ सत्तावन रुपए जो है लग रहे थे और उस हिसाब से तीन सौ पंद्रह रुपए काफी अच्छा रिम्यूनरेटिव प्राइस सेट किया गया था, ठीक है। सो पिछले साल के कंपैरिजन में तीन दशमलव दो आठ प्रतिशत मतलब थ्री पॉइंट टू एट परसेंट जो है वो ज्यादा था। Next, crop residue management guidelines revised in the states of Punjab, Haryana, UP and Delhi, ठीक है। पंजाब, हरियाणा, यूपी एंड दिल्ली में क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट के जो गाइडलाइंस है उनको चेंज किए गए थे। क्या चेंजेस किए गए थे? गवर्नमेंट यहां पर फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे पैंसठ प्रतिशत प्रोजेक्ट कॉस्ट का, ठीक है, जो कि यहां पर मिलके करेंगे सेंट्रल और स्टेट। और ये जो इंडस्ट्रीज हैं ये क्या करेंगे, यहां पर जो इंडस्ट्री प्रमोटर हैं वो और पच्चीस परसेंट प्रमोट करेंगे। तो इससे होगा क्या, जो लोग अपने क्रॉप रेसिड्यू को जला देते थे उसको जलाने की बजाय अब वो सोचेंगे कि किस तरीके से इसको डिकम्पोज किया जाए या किस तरीके से इसको यहां पर यूज किया जाए, ठीक है। <clears throat> Farmer और ग्रुप जो एफपीओज हैं वो यहां पर कितना प्रोवाइड करेंगे, कहां गया, टेन परसेंट, ठीक है। जो बाकी टेन परसेंट, तो ये देख लो एक बार मैं फिर से बताता हूं, ये जो प्रोजेक्ट लाया जा रहा है इसका पैंसठ प्रतिशत कॉस्ट कौन देगा, आ, आ, सरकार देंगे, सेंट्रल और स्टेट। पच्चीस प्रतिशत इंडस्ट्री प्रमोटर्स देंगे जो प्रोजेक्ट बना रहे हैं, बाकी दस प्रतिशत एफपीओज देंगे। इसके थ्रू मिलके क्या करेंगे ये लोग, जो पोल्यूशन है उसको कंप्लीटली रोक देंगे, ठीक है। Deendayal Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission, day NRLM, इन्होंने एक एप्लीकेशन लॉन्च किया जिसका नाम है ई सरस। अब ई सरस क्या करेगा यहाँ पर, ये बेसिकली जो ई कॉमर्स के इनिशिएटिव्स हैं, जैसे कि जो वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, ये कुछ भी अगर चीज बना रहे हैं और उसे ई कॉमर्स पे बेच रहे हैं ना, तो उसको वो यहाँ पर ऐड करेगा, ठीक है, और फिर उनके प्रोडक्ट्स को बूस्ट करेगा। तो बेसिकली आप कह सकते हो कि ये एक ई कॉमर्स एप्लीकेशन है अमेजॉन की तरह, लेकिन यहाँ पर सिर्फ वही चीजें अवेलेबल होंगी जो वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स यहाँ पर बनाते हैं। Managed by the foundation for development of rural value chains, जो foundation for development of rural value chains है वो इसे मैनेज करेंगे और ये जॉइंटली मैनेज होगा ministry of rural development and Tata trust के द्वारा, ठीक है।
Next, second China mango industry conference held in China, ठीक है, चाइना में गुआंगसी रीजन में second China mango industry conference यहां पर ऑर्गेनाइज किया गया, जहां पर पहला मैंगो प्राइस इंडेक्स रिलीज किया गया था। ओके, बाकी ई नाम का अपडेट है भाई, ई नाम में टोटल 1389 मंडीज को इंटीग्रेट कर दिया गया है, ठीक है, ये याद रखिएगा जब एग्जाम में जाओगे। वैसे तो ये आज का डेटा है तीन सौ, सॉरी, तेरह सौ उन्यासी, ठीक है, 1389 ये आज का, आ, आज का डेटा है, ठीक है। Next, honey bee boxes and tool kits were distributed to 130 beneficiaries on 4th of July 2023. 4 जुलाई 2023 को हनी बी बॉक्स और टूल किट्स डिस्ट्रीब्यूट किया गया था 130 बेनिफिशियरीज को अंडर द ग्रामोद्योग विकास योजना। तो आपको याद क्या रखना है, एग्जाम में आ सकता है under which programme honey bee boxes and tool kits were distributed, किस प्रोग्राम के तहत हनी बी बॉक्सेस और टूल किट्स को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था, और वो था ग्रामोद्योग विकास योजना जो कि Khadi and village industries commission का था, ठीक है। Next, Indian farmers affirmed as Urjadata and Annadata by Nitin Gadkari. Nitin Gadkari ji ने यहां पर क्या किया, इंडियन फार्मर्स को ऊर्जादाता और अन्नदाता कहा। क्यों? क्योंकि जो वो क्रॉप प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, वो आपका अन्न, अन्न, अन्न हो गया, मतलब फूड हो गया, तो अन्नदाता हो गए। और उसी क्रॉप के स्टबल में या फिर उसी क्रॉप के रेसिड्यू से हम क्या करते हैं, बायोफ्यूल बना सकते हैं, इसलिए वो ऊर्जादाता हो गए, मतलब एनर्जी गिवर, ठीक है ना। ओके, तो इन्होंने कहा था कि अगर हम मिक्सचर इथेनॉल और यहां पर मिक्सचर करेंगे, ठीक है, तो हमारा जो फ्यूल का कॉस्ट है ना वो पंद्रह रुपए पर लीटर हो जाएगा। भाई कल, कल तो एक सौ कुछ रुपए का था, मैं खुद जो है पेट्रोल डलवा के आया हूँ, ठीक है ना। तो पंद्रह रुपए, देखते हैं कब ये सपना पूरा होता है, ठीक है। उसके बाद एक कर्टन रेजर इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था India Africa international millet conference का। इसको ऑर्गेनाइज किया गया था 6 जुलाई 2023 को ministry of agriculture and farmers welfare government of India and ministry of agriculture and livestock development government of Kenya के द्वारा, ठीक है। आ, साथ ही साथ इसको सपोर्ट किया था इक्रीसेट ने, और यहां पर India Africa international millet conference का लोगो और वेबसाइट दोनों को अनवील किया गया था, मतलब दोनों को यहां पर दिखाया गया था। Clear guys? Next, world zoonosis day, जुलाई 6 तारीख को वर्ल्ड जूनोसिस डे ऑब्जर्व किया गया था और थीम था one world one health, prevent zoonosis stop the spread. मतलब एनिमल से जितने भी डिजीजेस स्प्रेड होते हैं उसको रोकने के लिए ये डे मनाया जाता है या ऑब्जर्व किया जाता है। This day aims to shed light on diseases that originate in animals. ऐसे डिजीजेस जो एनिमल्स से ही पैदा होते हैं और उन्हीं से ट्रांसमिट भी होते हैं। Zoonosis Day is also celebrated, ये इंपॉर्टेंट है, to commemorate the day when the first vaccination against the disease was developed. ठीक है, तो डिजीज के लिए जो पहला वैक्सीनेशन डेवलप किया गया था, ठीक है, वो जो है यहां पर जूनोसिस डे है। नेक्स्ट, मतलब उसी को कमेमोरेट किया जाता है।
भाई सब लोग अटेंटिव हो या सो गए? एक भी कमेंट नहीं आ रहा है। वैसे इसमें डाउट वाला चीज कोई है नहीं, बट स्टिल आदत पड़ गई है ना, अगर कोई कुछ बोल नहीं रहा है, कुछ कर नहीं रहा है, ऐसा लगता है कि सब भाग गए। भाई जरा यार, अच्छा चैलेंज एक्सेप्ट किया है किसी ने ट्वेंटी डेज हार्ड डे वाला? Twenty days hard day challenge आप में से कितनों ने एक्सेप्ट किया बताओ, जस्ट अ मिनट प्लीज। अगर आप लोगों ने चैलेंज एक्सेप्ट किया है तो एक छोटा सा काम और कर लो, अपना एक छोटा सा वीडियो बनाओ, ठीक है ना, अपना फोन लो, एक छोटा सा वीडियो बनाओ कि yes I accept the challenge of agriculture Adda247। मैं ना agriculture adda247 का चैनल एक्सेप्ट करता, चैलेंज एक्सेप्ट करता हूं, और जो टेलीग्राम लिंक दिया है ना उस पर अपलोड कर दो। यार हमें भी थोड़ा मजा आएगा ना यार, मतलब इतना मेहनत, बीस दिन लिटरली संडे क्लास बंद नहीं होगा, किसी दिन बंद नहीं होगा। मुझे एक दिन के लिए, मुझे दो तीन दिन के लिए घर जाना था, वो भी मैं नहीं करूंगा। अगर मैं जाऊंगा तब भी मैं उड़ीसा के ऑफिस से आपका क्लास लूंगा, छुट्टी तो नहीं होने वाला है आपका क्लास का अट्ठाईस तारीख तक, ठीक है ना। तो अगर एक्सेप्ट किए हो तो छोटा सा एक काम कर दो, ठीक है ना, एक अपना मोबाइल लो दस सेकंड का कि yes I accept the challenge of agriculture adda247, ठीक है, एक वीडियो बनाओ और यार जो टेलीग्राम लिंक दे रखा है ना वहां पर अपलोड कर दो, ठीक है ना। हम उसका एक कोल, मतलब कोलाज बना के यहाँ पर चलाएंगे, आपको दिखाएंगे भाई बच्चों ने जो, बच्चों में कितना जोश है, ठीक है। तो ये छोटा सा काम कर दो, अपना नाम बता दो और यस मैं agriculture adda247 का चैलेंज एक्सेप्ट करता हूं, ठीक है। आप सबसे रिक्वेस्ट रहा, Agriculture Current Affairs के क्लास के बाद मैं वेट करूंगा, ठीक है, आप लोग जो है अपना वीडियो भेजोगे, ओके। आप लोग जितनी जल्दी वीडियो भेजोगे उतनी ही खुशी मुझे होगी। बाकी तो और कमेंट ओपन है रोहित, कमेंट ओपन है, आप टेलीग्राम कमेंट ओपन नहीं है, कमेंट का टाइम है पांच से छह, एक से दो, पांच से छह।
फिर भी एक बार ही देख लेते हैं, थोड़ा ब्रेक तो बनता है ना यार क्लास के बीच में, है थोड़ी बातें शातें कर लिए। ट्वेंटी डेज हार्ड चैलेंज यार ओपन है यार, ये देखो ओपन है, ये देखो बातें हो रही है, आप लोग आप लोग एक दूसरे के साथ बातें करो। एक सौ नब्बे बच्चे जुड़ चुके हैं इसमें, ठीक है। ट्वेंटी डेज हार्ड चैलेंज, इसका लिंक आपको आ, कमेंट में मिल जाएगा, ठीक है। हाँ इवनिंग तक कर सकते हो आप, कमेंट ओपन है, आप लोग अपने आप में बात करो, आपको क्या चाहिए हमें बताओ। मान लो आपको लगता है कि सर इसके अलावा मुझे एक और कोई सेशन चाहिए करंट अफेयर्स पे या नाबार्ड नॉर्म्स पे, तो वो भी हम करेंगे, ठीक है ना। हम एक एक करके सब करेंगे, डोंट वरी एट ऑल, ठीक है। मैं एक दो दिन करंट अफेयर का क्लास बंद करके सुबह सुबह नौ बजे जो है नाबार्ड नॉर्म्स एक दिन कराऊंगा आपको, ठीक है। सारे सब्सिडीज कराऊंगा, अभी तो है यार, अभी शाम को स्कीम्स कराऊंगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो इसीलिए तो national animal disease control programme NADCP is a flagship scheme launched by prime minister in September 2019। तो प्राइम मिनिस्टर जो है यहाँ पर सितंबर 2019 में ये स्कीम को लॉन्च करेंगे for the control of two major prevailing zoonotic disease, जैसे कि foot and mouth disease and brucellosis, okay. तो ये यहाँ पे वैक्सीनेट करेंगे हंड्रेड परसेंट बफेलो को, sheep, goat and pig population for FMD and hundred percent bovine female calves of four to eight months age for brucellosis. Okay, next. ICAR IIHR identifies third unique farmers jackfruit varieties Siddu and Sankara. भाई दो जैकफ्रूट वेराइटीज, ठीक है ना, कटहल का जो मैच्योर्ड फॉर्म होता है ना, ठीक है, उसको जो है यहां पर आइडेंटिफाई किया गया है सिद्धू एंड संकरा, ठीक है। और ये जो वैरायटी है ये बैंगलोर में नागराज हसरघाट जगह, मतलब सॉरी जगह का नाम हसरघाट है, फार्मर का नाम है नागराज, वहां पर ये वेराइटीज मिले थे। इसका टेस्ट काफी अच्छा है और बिलीव मी अगर आपने कट, पका हुआ कटहल नहीं खाया है ना, आपने जिंदगी में बहुत सारी चीजें मिस कर दी, ठीक है ना। भाई पका हुआ कटहल एक बार खा के देखो, जो मजा आएगा ना भाई। हमारे यहाँ तो बहुत होता है, ठीक है। मैं जब भी घर जाता हूँ, जो ये जून मई जून का महीना होता है, उसमें तो बहुत सारे कटहल पकते हैं और लिटरली इतने बड़े बड़े फ्रूट्स होते हैं पकने के बाद, ठीक है। एक आ, अगर आ, काटा जाता है तो पूरी फैमिली खाती है, ठीक है। चलो come on come on come on, आगे बढ़ते हैं। आप लोग भी खाना खाने जाओगे, ठीक है। मैं भी सुबह से खाना नहीं खाया हूं, आधे घंटे में निपटाते हैं और खाना खाने चलते हैं साथ में। मतलब आप लोग अपने यहाँ जाओगे, मैं अपने यहाँ जाऊंगा, और क्या। जब सिलेक्शन लेके आओ, आओगे ना तब साथ में चलेंगे, सिलेक्शन लेते ही गुड़गांव ऑफिस में आना, साथ में चलेंगे फिर खाना खाने। चलो ओके। सो हाँ, इसको जैम वगैरह फूड प्रोसेसिंग के लिए मोस्टली यूज किया जा रहा था। India becomes the sixty first member of International Federation of Agricultural Journalist. भाई agriculture International Federation of Agricultural Journalist का इंडिया uh, जो है सिक्सटी फर्स्ट मेंबर बन गया है। Agri ministry makes blend percentage specification mandatory, ठीक है। सो एग्री मिनिस्ट्री जो है इन्होंने क्या किया, एडिबल ऑयल में, मैंने एडिबल ऑयल नहीं लिखा है, एडिबल ऑयल में ब्लेंड स्पेसिफिकेशन, मतलब अगर आप ब्लेंडेड वेजिटेबल ऑयल बेच रहे हो तो कौन सा ऑयल कितना मिक्स हुआ है, कितना ब्लेंड हुआ है, ठीक है, वो जो है आपको यहां पर बताना पड़ेगा।
उसके बाद नेशनल फिश फार्मर डे, भाई 10 जुलाई को national fish farmer day observe किया गया महाबलीपुरम में, और जुलाई 11 तारीख को international essential oils day. Forty second NABARD foundation day, भाई आपको पता है 12 जुलाई 1982 नाबार्ड का जो है फाउंडेशन डे है, तो इस साल फोर्टी सेकेंड मतलब बयालीसवां नाबार्ड फाउंडेशन डे को ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है। Japanese farmer had introduced the innovative lemon melon, इसमें एक पेज पे ज्यादा करंट अफेयर है, ठीक है ना, छोटे छोटे करंट अफेयर है, ठीक है। सो जापान, जापानीज फार्मर ने एक फ्रूट डेवलप किया है जो कि है लेमन मेलन। ये बेसिकली क्या है कि स्वीट मेलन के साथ साथ जो लेमन्स का थोड़ा खट्टापन है ना, वो दोनों ही टेस्ट आपको इसमें मिलेगा। इसका प्राइस बहुत ज्यादा है, बहुत लिमिटेड क्वांटिटी में कल्टीवेट किया जाता है और इसको डेवलप किया है संटोरी फ्लावर्स ने। किसने डेवलप किया है? संटोरी फ्लावर्स, जो कि जापान में है, ठीक है। नेक्स्ट, सब्सिडाइज चना दाल बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, भारत दाल पता है ना, मैंने बताया था आपको। Subsidise chana dal was launched under the brand name Bharat Dal at the rate of rupees sixty per KG, ठीक है ना। सो एक केजी का प्राइस साठ रुपए था और अगर आप तीस केजी का पैकेट लोगे तो पचपन रुपए पर केजी के हिसाब से मिलेगा। और पढ़ाई पे फोकस करो, ठीक है ना, इंस्टाग्राम कब होगा, क्या होगा, यही सब करने आए हो, ठीक है। बिंद्रेश पढ़ाई करनी है ना, बाकी सबको इंस्टाग्राम नहीं चलाना है क्या है, शांति से पढ़ लो जरा। आ, हाँ, इसकी डिश बनती है खुशी, जो कटहल होता है, कटहल का, किसकी कटहल की बात कर रहे हो ना आप, कटहल की डिश बनती है और पके हुए कटहल को फ्रूट की तरह खाते हैं, ठीक है। चलो okay, so Bharat Dal at the rate of 60 per KG. The retail outlets of National Agricultural Cooperative Market Federation NAFED in Delhi NCR are selling the chana dal. तो दिल्ली एनसीआर में जो नाफेड के रिटेल मार्केट है, ठीक है, वो जो है यहां पर चना दाल को आ, क्या कर रहे हैं, <clears throat> सेल कर रहे हैं। Okay, so government of India had amended the export policy of a non-basmati rice. Non-basmati rice, white rice जो है उसके एक्सपोर्ट पॉलिसी में थोड़ा चेंजेस हुआ। ये पहले ना फ्री था, नॉन बासमती राइस का किसी भी तरह का एक्सपोर्ट ड्यूटी नहीं लगता था, लेकिन अब यहां पर free with export duty of twenty percent, मतलब जो ट्वेंटी परसेंट का एक्सपोर्ट ड्यूटी था उससे वो प्रोहिबिट हो गया, मतलब एक्सपोर्ट को बंद कर दिया गया, ठीक है। रीजन क्या था भाई, हमारे इंडियन मार्केट में प्राइस बढ़ते जा रहा था और सप्लाई जो है वो कम होते जा रहा था, लोग ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट करते थे। First ever credit guarantee scheme for livestock sector launched. Livestock sector के लिए पहला क्रेडिट गारंटी स्कीम यहां पर लॉन्च किया गया, इसको इंप्लीमेंट किया department of animal husbandry and dairying ने, और इंप्लीमेंट हुआ credit guarantee scheme under the AHIDF, जो कि है आपका animal husbandry infrastructure development fund. Clear clear guys? Guys ऐसे मत बोलो यार किसी को, कौन है ये लोग, कहां से आते हैं, डोंट टॉक लाइक this. देखो पता है क्या, एक दूसरे के, एक दूसरे को समझ, वो क्या बोलते हैं एक्सटेंशन में आप लोग पढ़े होगे ना कम्युनिकेशन में, एक दूसरे को समझने की कोशिश करो भाई। ठीक है, सबके दिमाग में कुछ चलता है, कोई कुछ बोलता है, but always be kind and humble, ठीक है ना। हमेशा काइंड और हम्बल, काइंडनेस और हम्बल होके सबके साथ इंटरेक्ट करो, ठीक है। सामने वाले को अगर आपके बातों से ठेस नहीं पहुंचेगा ना, तो यार इससे ज्यादा बड़ा अचीवमेंट लाइफ में कुछ नहीं है। Believe me, the day you will learn how to you know interact with someone, आप चाहे कितने गुस्से में हो, लेकिन फिर भी अगर आप काइंडनेस और हम्बल होके, देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं हमेशा काइंडनेस और हम्बल के साथ ही, हम्बलनेस के साथ ही वहां रहता हूँ, कभी-कभी मैं भी गुस्सा हो जाता हूँ, बट जिस दिन आप दूसरों को ठेस नहीं पहुंचाओगे ना, उस दिन उससे बड़ा चीज लाइफ में कुछ नहीं है, ठीक है। चलो एंड, uh, uh, चलो आगे बढ़ते हैं, छोड़ो ज्यादा ज्ञान की बातें नहीं करेंगे, पढ़ाई की बातें करेंगे। ऑब्जेक्टिव क्या था? अच्छा, एग्रीकल्चर में क्या था ना कि केसीसी था तो हमारा क्रेडिट गारंटी स्कीम एग्रीकल्चर और क्रॉप्स के लिए बहुत सॉर्टेड था, लेकिन एनिमल हस्बेंड्री के केस में थोड़ा सा चेंज था। एनिमल हस्बेंड्री के केस में जो क्रेडिट डिलीवरी सिस्टम था वो इतना अच्छा नहीं था, तो इसीलिए ये क्रेडिट गारंटी फंड की जरूरत पड़ी, ठीक है। To strengthen credit delivery system and facilitate smooth flow of credit, credit आराम से फ्लो हो जाए, ठीक है। जो एमएसएमईज हैं, जो भी आपके micro small and medium enterprises हैं, वो प्रॉपरली एंगेज रहे, ठीक है, यही सबसे ज्यादा जरूरी था। उसके बाद DAHD department of animal husbandry has established a credit guarantee fund trust trust of rupees 750 crore. ये याद रख सकते हो कि 750 करोड़ का फंड जो है यहां पर एस्टैब्लिश हुआ है। क्लियर? नेक्स्ट, अब आगे बढ़ते हैं गाइज, न्यू इनिशिएटिव। अच्छा, इस साल ना कुछ नए इनिशिएटिव यहाँ पे लॉन्च किए गए थे, पीएमएफबीवाई और आरडब्ल्यूबीसीआईएस। पीएमएफबीवाई तो सबको पता ही होगा, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। आरडब्ल्यूबीसीआईएस का फुल फॉर्म कौन बता पाएगा, बताओ? <clears throat> आरडब्ल्यूबीसीआईएस इसका फुल फॉर्म कौन बता पाएगा? Come on guys, thank you so much Sonal. Current affairs के लिए कौन सा बुक लें भाई? मैंने साल भर मेहनत करके एक किताब लिखी है, मैं लास्ट में बता दूंगा। छह दिन, अब चार पांच, पांच या छह दिन में आपके घर पहुंच जाएगा, एक सौ निन्यानवे रुपए का है, आप लोग उसे परचेज कर सकते हो। कैसे परचेज करोगे मैं क्लास के एंड में बता दूंगा, ठीक है। Come on come on come on, R W B C I S इसका फुल फॉर्म क्या है, कौन बता पाएगा मुझे? Answer please. सर अच्छा नहीं पढ़ाते हैं, कोई बात नहीं चंद्र घोष, फिर आप कोई दूसरे टीचर से पढ़ लो यार, क्या करें अब। देखो यार, अब मैं बदल तो हूं नहीं सकता हूँ, ऐसे ही पढ़ाता हूँ, कोशिश करूंगा यार आपके फीडबैक से बेहतर बनने की, लेकिन अगर अच्छा नहीं लगता है तो फिर आपको अभी के लिए तो आपको दूसरा टीचर ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम ज्यादा जरूरी है, ठीक है ना। ओके चलो देखो, आ, मैं क्या बोल रहा था, R W B C I S. अच्छा, डब्ल्यू बी सी I S सबको पता है, weather based crop insurance scheme. R W B C I S है restructured weather based crop insurance scheme. Very good Pooja, absolutely correct, ठीक है ना। ओके, क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम लगा लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, अरे अरे मेन चीज तो बताना भूल गया, तो यहां पर जो इनिशिएटिव यहां पर लॉन्च किया गया था, एक तो था येस टेक, दूसरा था विंड्स पोर्टल और तीसरा था door to door enrolment app of AIDE Sahayak, ठीक है। इन तीनों का ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, women led sustainable development through dairy cooperatives. भाई डेयरी कोऑपरेटिव्स के थ्रू जो वुमेन लेड सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, जो डब्ल्यू जो यहाँ पे डब्ल्यू ट्वेंटी का जन भागीदारी इवेंट था वो आनंद गुजरात में हुआ था। आपको जगह का नाम याद रखना है और साथ ही साथ a help, accredited agent for health and extension of livestock production, ये इनिशिएटिव जो यहां पर एक कम्युनिटी बेस्ड वुमेन एक्टिविटीज का इनिशिएटिव है वो जो है आपको यहां पर हेल्प करेगा, ठीक है। जितने भी लोकल वेटरनरी सर्विसेज है, लाइवस्टॉक ओनर है, वो लेके उन लोगों तक पहुंचाना जिनके पास लाइवस्टॉक के फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं है, ठीक है। सो उन तक पहुंचाना, यही मेन यहां पर गोल था किसका, ए हेल्प का, ठीक है ना। ओके, अरे thank you so much, thank you so much Ankita, Preeti, चलो ओके, कोई बात नहीं यार। देखो I am a person who is always open to feedback. आपको अगर पढ़ाई अच्छा लगता है तो I am thank you for that, अगर अच्छा नहीं लगता है तो I am sorry for that. लेकिन अभी आपको अच्छा नहीं लगता है ये ना सोचते हुए कोई ऐसा टीचर ढूंढना चाहिए जिसके पढ़ाई आपको अच्छा लगे और आप एग्जाम क्लियर कर दो, that is more important, right. चलो नेक्स्ट वन पॉइंट टू, हाँ मैं इसी के बारे में बोल रहा था। देखो पीएम किसान समृद्धि केंद्र, अब 2023 में 1.25 लाख पे पीएम किसान समृद्धि केंद्र ओपन किए जाने के लिए डायरेक्शन जारी हुआ और इसकी जो लॉन्चिंग इवेंट है ये सीकर राजस्थान में हुआ था, ठीक है। उसके बाद world nature conservation day observed on twenty eighth of July, 28 जुलाई को वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे जो है यहां पर ऑर्गेनाइज किया गया, मतलब ऑब्जर्व किया गया, सॉरी। इसका जो थीम था वो था forests and livelihoods sustaining people and planet. क्या है? Forest and livelihoods sustaining people and planet, ठीक है। तो कोई भी डे, कोई भी इवेंट में थीम और जगह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किसने कंडक्ट किया, किसने इनॉग्रेट किया, भूल जाओ, जगह और थीम, ठीक है। Next, European Union and India discussed various bilateral issues on fisheries sector. भाई फिशरीज सेक्टर पे कई तरह के इश्यूज जो है यूरोपियन यूनियन और इंडिया ने यहां पर डिस्कस किया, ठीक है। Thank you so much Rohit. चलो, on the request of the EU, European Union के रिक्वेस्ट पे दोनों साइड्स ने क्या किया, यहां पर कुछ चीजों के ऊपर डिस्कस किया, जैसे कि पोर्ट स्टेट मेजर एग्रीमेंट, मतलब जो <clears throat> हार्बर्स है, बंदर है, ठीक, बंद, बंदर मंकी वाला बंदर नहीं, जो हार्बर्स, ठीक है ना, उन पे किस तरीके का चीजें होना चाहिए, कैसे वहां पे एक्सपोर्ट इंपोर्ट होगा। Fisheries subsidies issues in WTO, मैंने आपको आ, का, अच्छा मैंने अभी तक पढ़ाया नहीं है, अभी पढ़ाऊंगा इकोनॉमिक्स में पेड क्लास में, ठीक है ना, कि ब्लैक बॉक्स क्या है भाई, ग्रीन बॉक्स क्या है आपका, आ, क्या कहते हैं एम्बर बॉक्स क्या है, इन चार चीजों के बारे में पढ़ाऊंगा जो कि डब्ल्यूटीओ के बारे में होगा। Indian Ocean Tuna Commission IOTC, Ocean and Fisheries Dialogue IUU fishing, जो कि है इलीगल फिशिंग, ठीक है ना, इलीगल फिशिंग लोग करते हैं और जो आ, क्या इकोनॉमी है ना यार ओशन का, वाटर बॉडी का, वो खराब हो जाता है, ठीक है, क्लियर।
चलो thank you यार, thank you so much, thank you so much Sanjay, ठीक है, thank you so much Sanatani boy. भाई सर एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में मेजर पोर्शन बता दीजिए। प्रीति बता दूंगा क्लास के लास्ट में एक बार बता दूंगा, लेकिन हमारे सुधांशु सर से बेहतर तो मैं नहीं बता पाऊंगा, राइट? ओके चलिए, सुधांशु सर की भी क्लासेस होंगी, सारी चीजें एक बार हम इसको आगे बढ़ाते हैं जरा, ठीक है। Indian side drew the attention of European Union on the matters relating to reducing sampling frequency for inspection of Indian farms. मैं, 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 मैं ना इसको थोड़ा बता देता हूं, पढ़ तो आप लोगे ही, मैं पढ़ के क्या करूंगा। देखो हुआ क्या कि यूरोपियन यूनियन और इंडिया के बीच में जो भी फिशरीज से रिलेटेड ट्रेड और इंपोर्ट एक्सपोर्ट होते हैं, उसमें इंडिया के हर एक कंसाइनमेंट में बहुत ज्यादा सैंपलिंग होने लगा। सैंपलिंग की फ्रीक्वेंसी बढ़ने की वजह से यार थोड़ा बहुत तो ऊपर नीचे मिलेगा ना, तो इसकी वजह से कंसाइनमेंट रिजेक्ट होने लगे। कंसाइनमेंट सोचो, जो मछली वगैरह का कंसाइनमेंट या श्रिम्प वगैरह का कंसाइनमेंट रिजेक्ट होता है, वो जब तक वापस आएगा यार वो खराब हो जाएगा, ठीक है, तो वो एक लॉस है। तो इन चीजों पे इंडिया ने कहा कि यार हम ना एक्सपोर्ट इंपोर्ट को कम कर देते हैं, ठीक है, हमें चाहिए ही नहीं, हम ना क्या कहते हैं भेजेंगे ही नहीं। तो इस चीज पे यूरोपियन यूनियन ने कहा अरे अरे ऐसे कैसे आप नहीं भेजोगे, हम बैठ के बात करते हैं। तो ये बातें हुई थी 2023 मेरे ख्याल से अगस्त जुलाई के महीने में ना, जुलाई के महीने में हुई थी, जहां पर बात हुई थी कि जो करंट लेवल जो है सैंपलिंग का उसको 50% से रिड्यूस कर दिया जाए, ठीक है ना, ओके, और प्रीवियसली ये 10% था, तो इस लेवल पे ले आया जाए, ठीक है। जो भी फिशरी एस्टैब्लिशमेंट थे जिनको डीलिस्ट कर दिया गया है या हटा दिया गया है, उन फिशरीज एस्टैब्लिशमेंट को दोबारा से लाया जाए, ठीक है। और इंडिया और यूनियन यूरोपियन यूनियन के बीच का जो यहाँ पर इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच का जो कोऑर्डिनेशन है वो और इसमें से बेहतरीन हो जाएगा। हाँ हाँ, फिशरीज से तो आते ही हैं भाई क्वेश्चन। तो देखो एक मुझे तो ऐसा लगता है एक फिशरीज से क्वेश्चन इस बार ही आएगा कि भाई स्टेट फिश ऑफ गुजरात कौन सा है, ठीक है। Sir I have ordered your current affair book yesterday, I am hoping that this book covers everything. Sanjay it covers everything. उस बुक में जनवरी टू सितंबर मिलेगा, but I guess Sanjay already the rest of the e book must have been added in your account, please check. आप तब तक ई बुक से अक्टूबर नवंबर दिसंबर का करंट अफेयर पढ़िए, जब किताब आएगा तो बाकी चीजें आपको पढ़नी है, ठीक है, ओके। तो चलो पूजा ने अपना रिव्यू भी दे दिया, ठीक है। सर मैंने अब तक कोई कोर्स नहीं लिया, 20 दिन के लिए मुझे पेड क्लास लेना चाहिए? नहीं, नहीं लेना चाहिए सही में, ठीक है। फंस जाओगे ना, रिवीजन कर पाओगे ना कुछ नया पढ़ पाओगे, बहुत परेशान होगे। 20 दिन के लिए आप एक काम करो, ठीक है, आप ना agriculture at the rate of adda247 dot com पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल दो, मैं एक बार आपसे बात कर लूंगा, थोड़ा गाइड कर दूंगा, ठीक है। बाकी हमारे जो सर और मैम है वो आपको थोड़ा गाइड कर देंगे, हम एक बार बात कर लेंगे। और आपको यूट्यूब पे ही जुड़ा रहना है, जहां पर कॉन्सेप्ट का प्रॉब्लम होगा आप क्लास में पूछ लो, हम वहां पे एक्सप्लेन कर देंगे। क्यों अभी पैसे बर्बाद करोगे पेड क्लास में लेके, कोई फायदा नहीं होगा, बहुत सारे क्लासेस हैं, ठीक है। नेक्स्ट, अभी हिंदी में नहीं है वो किताब, अगले साल आ जाएगा। EU side was also requested to join any pillar of Indo Pacific Ocean Initiative. तो इंडिया ने कहा कि भाई ठीक है, हम आपकी बात मानेंगे, लेकिन जब इंडो पैसिफिक ओशन इनिशिएटिव का कुछ भी होता है ना तो यूरोपियन यूनियन को भी ज्वाइन करना चाहिए, जो कि बार बार इन्विटेशन देने के बावजूद भी आप ज्वाइन नहीं करते हो। तो ये इनका बायलैटरल टाइज था। ये आ सकता है भाई, इंपॉर्टेंट है। बांकुरा फॉरेस्ट, भाई बांकुरा फॉरेस्ट में यहाँ पर एक सीड बॉम्ब टेक्निक इंट्रोड्यूस किया गया। इसमें हुआ क्या कि देखो ये एक ऐसा गोल लड्डू जैसा बनाया गया, इसके बीच में सीड्स डाले गए, ठीक है, स्प्राउटेड सीड्स, ओके, और फिर उसके चारों तरफ न्यूट्रिएंट से कवर कर दिया गया, ठीक है, और इसको जो है ऊपर जो हेलीकॉप्टर वगैरह है उसके थ्रू जो है नीचे डाला गया। क्यों ऐसा किया गया? इसको किया गया अफॉरेस्टेशन करने के लिए, ठीक है ना। ट्रीज ट्रीज और जंगल को प्रमोट करने के लिए सीड बॉम्ब टेक्निक को अपनाया गया। कहां पर? यहां पर बांकुरा फॉरेस्ट में। ओके, नेक्स्ट, इसकी अलग दिक्कत है, हो जाए यार, क्यों परेशान कर रहा है मुझे, जस्ट अ मिनट प्लीज। लो चलो ठीक है, कोई ना, कहां गया, ये रहा। <clears throat> APEDA in collaboration with the National Plant Protection Organisation of India, जो कि है और USFS, the Maharashtra government and the and the Agricultural Marketing Board along with the National Research Center on Pomegranate achieved a significant milestone. क्या था सुनो, मैं इसको बता देता हूं। अपेडा ने यहां पर क्या किया, पोमोग्रेनेट का जो एक्सपोर्ट है ना वो हॉल्ट पे था, वो बंद था, तो अपेडा ने इसको दोबारा से खुलवा दिया, ठीक है ना। क्या कर दिया, अपेडा ने इसे दोबारा से खुलवा दिया। तो इसमें याद क्या रखोगे, सबसे पहला पोमोग्रेनेट एक्सपोर्ट किसने खुलवाया, अपेडा ने, ठीक है। कौन सा वेराइटी, भगवा, ठीक है, वेराइटी का नाम है भगवा, याद रखिएगा, ठीक है। ओके, कौन सी बुक है एक बार रिपीट कर दो, मैं मैं कर दूंगा इसके बाद मैं कर दूंगा। कौन सी बुक है, आपको कौन सी करंट अफेयर की बुक लेनी चाहिए, किसमें आपको scheme, current affair, GI tag क्या मिलेगा, वो सारी चीजें मैं बताऊंगा। थोड़ा सा वेट कीजिए, ठीक है ना, लास्ट में और थोड़ा सा बचा है, पढ़ लें फिर बातें कर लेंगे, ठीक है ना। China launches silk roadster project in Nepal. China ने चाइना और नेपाल के बीच के एग्रीकल्चर को बूस्ट करने के लिए एक सिल्क रोडस्टर प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च किया। इसको लॉन्च किया था कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने। अगस्त दो तारीख को एक मिलेट संगमम 2023 ऑर्गेनाइज किया गया था by the food safety department of Tiruvallur, ठीक है। Millets from farm to plate एक रेडिसन ब्लू में ऑर्गेनाइज किया गया था कौसंबी में, ठीक है। Next, United Nations Food and Agriculture Organisation FAO ने अपना ऑल राइस प्राइस इंडेक्स को यहां पर बताया कि जो राइस प्राइस इंडेक्स है इंडेक्स है वो 2.8 परसेंट से इंक्रीज हुआ है। कब, किस महीने में? जुलाई के महीने में। जुलाई के महीने में जब उन्होंने ये रिपोर्ट रिलीज किया, उन्होंने कहा कि 2.8 परसेंट इंक्रीज हुआ है, जो कि एक बहुत ही अच्छा साइन है। अच्छा साइन है या नहीं है बताओ, ठीक है। NABARD sanctions rupees 1975 crore to Rajasthan under the RIDF for 2023-24। 23-24 के तहत नाबार्ड ने उन्नीस करोड़ रुपए राजस्थान को आरआईडीएफ के थ्रू रूरल डेवलपमेंट के लिए दिए हैं। दक्षा अनमैन्ड सिस्टम इंपॉर्टेंट है। Daksha unmanned system private limited एक कंपनी का नाम है जो ड्रोन्स बनाता है। इन्होंने एग्रीकल्चरल स्प्रेइंग ड्रोन डीएच एग्रीगेटर को लॉन्च किया, ठीक है, DH aggregator E10। World biofuel day 2023 यहां पर ऑब्जर्व किया गया अगस्त 10 तारीख को। ये जो दिन है, इस दिन रुडोल्फ डीजल, डीजल जो कि एक फ्रेंच जर्मन थे, उन्होंने डीजल इंजन भी इन्वेंट किया था अठारह सौ बानवे में, अगस्त 10 तारीख अठारह सौ बानवे में, ठीक है। Steel India, a renowned manufacturer of wide range of agricultural power tools and equipments, agricultural equipments manufacturer है। इन्होंने एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया जिसका नाम है परिवर्तन यात्रा। इसके थ्रू ये क्या करते थे कि जो टेक्नोलॉजी के एडॉप्शन है वो ज्यादा से ज्यादा प्रमोट करते थे फार्मर्स में, ठीक है। Next, a health programme and infertility camp for livestock launch. Livestock के लिए एक ए हेल्थ प्रोग्राम, मतलब वेटरनरी और लाइव स्टॉक के बाकी सर्विसेज को सब तक पहुंचाना है, और इनफर्टिलिटी कैंप जहां पर इन आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन और फर्टिलिटी रिस्टोरेशन को प्रमोट करना है। लॉन्च किया गया था 15 अगस्त को बाय श्री परसोत्तम रूपाला इन गुजरात। इसी के साथ आपका यहाँ पर आज का करंट अफेयर का सेशन होता है कंप्लीट। लेकिन जो रिसेंट 2-3 महीने के करंट अफेयर्स हैं वो मैं इसमें ऐड करके ये पीडीएफ कल सुबह अपलोड करूंगा। कहाँ अपलोड करूंगा? आपके कमेंट में एक टेलीग्राम लिंक है, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। ज्वाइन करने के बाद अपना फोन लीजिएगा, बोलिएगा yes I accept agriculture Adda247 challenge, और चैलेंज एक्सेप्ट करके अपना एक छोटा सा वीडियो डालिएगा, हमें भी अच्छा लगेगा। I have Pulse in my hand, now I have read it, it is just great in short, everything is covered. Thank you so much Manisha. ठीक है, करंट अफेयर का book by Sandeep sir will get in Adda publication, you can purchase that book. हाँ, तो अभी मैं बता देता हूँ, पीडीएफ अभी हिंदी में तो यार नहीं मिलेगा रवि जी, अभी तो इंग्लिश में है। मैं कोशिश करूंगा अगर 3-4 दिन में उसको हिंदी में कन्वर्ट कर दिया तो मैं आपको दे दूंगा हिंदी में बना के, ठीक है। देखो ये किताब है, इस किताब में मेरी पूरी साल की मेहनत है, ठीक है। 2023 का जनवरी टू सितंबर का करंट अफेयर आपको इसमें प्रिंटेड फॉर्म में मिलेगा, और अक्टूबर नवंबर दिसंबर का जो करंट अफेयर है वो ई बुक के फॉर्म में मिलेगा, ठीक है। आप जैसे ही इसे परचेज करोगे आपके अकाउंट में अक्टूबर नवंबर दिसंबर का ई बुक ऐड हो जाएगा, और साथ ही साथ यहाँ पर ये बुक भी ऐड हो जाएगा, बुक आपका शिपमेंट हो जाएगा। 5 से 6 दिन के अंदर आपको किताब मिल जाएगी। इसमें क्या क्या है, इसमें आपको पूरे 2023 का करंट अफेयर्स मिल जाएगा, इसमें आपको सारे एग्रीकल्चरल स्कीम्स मिल जाएंगे, नाबार्ड नॉर्म्स और सब्सिडी मिल जाएगा, जीआई टैग्स, एग्रीकल्चर अवार्ड और जी ट्वेंटी के रिलेटेड सब कुछ मिल जाएगा। 2022 के अगर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट होंगे, ईयर एंड रिव्यू, वो मिल जाएगा आपको। साथ ही साथ ये सारे एग्रीकल्चर एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगा। ये एक बहुत ही कलरफुल बुक है, काफी अच्छा किताब है, ठीक है। मतलब जैसे मैंने आपको पिक्चर के साथ पढ़ाया ना, वैसे पिक्चर के साथ ये किताबें होंगी तो आपको पढ़ने में मजा आएगा, वो एनसीईआरटी वाली किताब का फील आएगा, ठीक है ना। उसी को एक्चुअली सोच के बनाया था। मैं, मैं भी एक सीबीएसई का स्टूडेंट हूँ, हमने भी एनसीईआरटी से पढ़ा है, तो मुझे वो किताबें काफ़ी अच्छी लगती है। तो आपको करना क्या है, देखो वैसे तो कमेंट में आपको एग्रीपल्स का लिंक मिल जाएगा, लेकिन आप adda247 का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, वहां पर आपको ऑल कोर्सेज में जाना है। ऑल कोर्सेज में अगर जाओगे तो आपको एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के अंदर IBPS AFO, यहां पर लास्ट में आपको मिलेगा एग्रीपल्स। अब ये जो एग्रीपल्स की किताब है ना, अब मैं आ, इसको, इसका जो कमेंट है ये मैं आ, इसका जो लिंक है ये कमेंट में डाल दूंगा, तो आप वहां से भी डायरेक्टली क्या कर सकते हो, आ, क्लिक करके ले सकते हो। सर बुक का पीडीएफ मिल सकता है? खुशी, बुक का जो पीडीएफ है वो तीन महीने का मिलता है, बाकी प्रिंटेड है, ठीक है। डायरेक्टली पीडीएफ इसका अवेलेबल नहीं है। बाय now पे जाइए और कोड यूज कर लीजिए Y two nine one S, Y two nine nine one S code जैसे ही आप अप्लाई करेंगे, एक सौ निन्यानवे रुपए का ये किताब है, छोटा किताब होगा, आप इजीली पढ़ पाओगे एफओ से पहले, ठीक है। Complete NABARD norms, schemes, subsidy, current affair, सब कुछ बहुत ही अच्छे तरीके से कवर हो जाएगा, ठीक है। सारे सारे एग्जाम के लिए सही होगा सोनल, चाहे आप कोई भी एग्जाम के लिए इसे ले लो, सारे एग्जाम के लिए ये बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है। ओके, एनएससी पेपर इजी था, कहा था मैंने आपको यार, इतना मुश्किल नहीं आता है। चलो अच्छी बात है। शुभम, agriculture at the rate of adda247 dot com पे जरा मेल कर दीजिएगा अगर आप एनएससी के एग्जाम के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दे सकते हो। बिल्कुल सोनल, बीए बीएओ के लिए भी ले सकते हो। बीएओ का तो बैच भी आ गया है, और अगर आप अगले साल एग्रीकल्चर के कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप एग्रीकल्चर महापैक में एनरोल कर सकते हो। इसमें आपका जेआरएफ, सीयूईटी और नेट, इन तीनों के अलावा सारे बैचेस अवेलेबल होंगे। बाय now पे जाइए, कोड यूज कर लीजिए Y two nine one A, apply कर लीजिए। सात हजार तीन सौ साठ रुपए का ये एग्रीकल्चर महापैक है, बारह महीने का वैलिडिटी रहेगा, ठीक है। और आप लोग जो है यहाँ पर अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपको किसी एक बैच में एनरोल करना है तो बिहार बीएओ, झारखंड बीएओ सारे बैचेस अवेलेबल है। IBPS AFO का दो हज़ार चौबीस पच्चीस का बैच भी यहाँ पर अवेलेबल है जो तेईस जनवरी से स्टार्ट होगा। यहाँ पर आप एनरोल कर सकते हो। Y two nine one A code use करना है, चार हजार पाँच सौ निन्यानवे का बैच है। इसमें फाउंडेशन क्लास मिलेगा, इसमें आपको फाउंडेशन क्लास के साथ साथ क्रैश कोर्स मिलेगा, ई बुक मिलेगा, इसमें आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा, कंप्लीट होगा ये, ठीक है ना। आप जो है इसको इसमें एनरोल कर सकते हो। Okay, so this is it guys, ये था आपका सेशन। अगर आपको किताब चाहिए तो आप Y two nine one S code का यूज कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपको यहाँ पर बैच चाहिए तो Y two nine one A. अच्छा, एक चीज मैं दिखा देता हूं जो लोग इंटरेस्टेड होंगे भाई, अगर आपको कंप्लीट एग्रीकल्चर की किताबें चाहिए तो ये रही हमारी एस एग्रीकल्चर की complete book kit, S agriculture की सेकेंड एडिशन कंप्लीट बुक रहेगा, सात किताबें इसमें आएंगे, ठीक है। ये भी पाँच छह दिन में पहुंच जाएंगे। Y two nine one S का कोड यूज कर लीजिए, ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए का पूरा किताब का सेट है, आप ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। आ, दीप्ति, मैंने इसका एक आ, हल निकाल लिया है। आप अपना IBPS AFO का बैच ओपन करके देखो, उसमें कंप्लीट Agriculture Current Affairs का ई बुक अपलोड हुआ होगा, ठीक है दीप्ति। एक बार अपना IBPS AFO का कोर्स ओपन करके उसमें ई बुक में जाना। सर ये बुक फ्लिपकार्ट पे मिलेगा? हाँ शायद मिल, मिलेगा, अमेजोन या फ्लिपकार्ट पे भी शायद मिलेगा, ठीक है। Thank you so much Shubham.
हाँ प्रीति, एग्रीकल्चर में अगर इंजीनियरिंग की बात करें तो एक तो हो गया आपका फार्म पावर और ह्यूमन पावर का क्या रिलेशन है, ठीक है, थोड़ा सा इंजन्स वगैरह के बारे में, और जितने भी आपके इंप्लीमेंट्स हैं, इंप्लीमेंट्स सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, जनरल इंप्लीमेंट्स, ठीक है, थोड़ा सा बेसिक की टू स्ट्रोक इंजन क्या है, फोर स्ट्रोक इंजन क्या है, ठीक है, इनको आप पढ़ सकते हो। मतलब मोस्टली जो फार्म मशीनरीज होते हैं ना उस पर आप फोकस कर सकते हो, क्योंकि जो क्वेश्चन आते हैं वो मैक्सिमम फार्म मशीनरी से आते हैं। इसके अलावा ग्रीन हाउसेस, ग्रीन हाउसेस मतलब प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन भी काफी इंपॉर्टेंट होगा, एक बारी उसको देखना है। और अगर फिर भी डाउट रहे तो कल चार बजे जुड़, सुधांशु सर के क्लास में आइएगा, सर और बेहतरीन तरीके से आपको बता देंगे। So this is it guys, ठीक है, मिलते हैं फिर शाम को छह बजे एग्रीकल्चर स्कीम्स के क्लास में। Okay, till then take care, bye bye, stay safe and don't forget to subscribe to agriculture adda247। और रोज सुबह Agriculture Current Affairs की क्लास होती है और साढ़े दस बजे एग्रोनॉमी की क्लास होती है, तो प्लीज उन क्लासेस को अटेंड कीजिएगा। और जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें प्लीज बताइएगा कि आज का करंट अफेयर का क्लास कैसा लगा, और इसका पीडीएफ आपको कल मिल जाएगा उसी टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। Thank you so much.